Hello guys, I hope कि आप सब लोग घर पर सेफ है। सो, आज के इस वीडियो में मैं आपको आपके English के सारे चैप्टर्स वन शॉट एक्सप्लेन करने वाला हूँ। सो, चलिए बढ़ते हैं अपने फर्स्ट चैप्टर की ओर।
आज की स्टोरी का टाइटल है Glimpses of India. इस चैप्टर में टोटल तीन पार्ट है, a baker from Goa, Coorg, tea from Assam. ठीक है, और इस वीडियो में मैं आप लोग को अ बेकर फ्रॉम गोवा की स्टोरी बताऊंगा। तो देखते हैं, सबसे पहले तो इस इसके राइटर का नाम है लुसियो रॉड्रिग्स। ठीक है, ये स्टोरी स्टार्ट होती है नरेटर से, जो कि गोवा के ओल्ड पोर्चुगीज डेज के बारे में बात करते हैं, क्योंकि पुराने ज़माने में गोवा के अंदर पोर्चुगीज रहते थे, जिसकी वजह से उनकी फेमस ब्रेड वहाँ बहुत ज़्यादा खाई जाती थी। उस ब्रेड के बनाने वाले बेकर के बारे में ये स्टोरी है। इस चैप्टर में राइटर गोवा में अपने पुराने दिनों को याद करते हुए कहते हैं कि गोवा के बेकर्स उनके जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। भले ही समय बीतने के साथ साथ आज लोग इतने पाव ब्रेड नहीं खाते, लेकिन गांव में बेकर अभी भी हैं। पोर्चुगीज़ लोग पाव ब्रेड बनाने में एक्सपर्ट थे, वो गोवा के पहले ही छोड़ गए थे, लेकिन गोवा में बेकर के ट्रेडिशनल वर्क को आज भी देखा जाता है। वे भट्टियाँ जिनमें पाव ब्रेड या सिंपल ब्रेड बनाई जाती थी, आज भी वहाँ है। ट्रेडिशनल बेकर्स की बैम्बू स्टिक्स की आवाज़ को अभी भी सुना जा सकता है। बेकर्स की फैमिली में से ही कोई अभी भी इस बिजनेस को, इस ट्रेडिशन को आगे चला रहे होंगे। गोवा में आज भी इन बेकर्स को पैडर कहा जाता है। आगे राइटर बताते हैं, बचपन में गोवा के अंदर बेकर्स उनके फ्रेंड और कंपेनियन हुआ करते थे। वो अक्सर दिन में दो बार आया करते थे। एक बार जब वो अपनी ब्रेड की ह्यूज बास्केट्स को भर के निकलते थे और दूसरी बार जब वो शाम को आते थे तो बास्केट्स पूरी तरह खाली रहती थी। उनके बैम्बू स्टिक्स से निकलने वाली साउंड से राइटर और उनके फ्रेंड्स उठ जाते थे और फटाफट उस बेकर्स की ओर दौड़ जाते थे। जैसे ही बेकर्स गांव के अंदर एंट्री करते थे, गांव के घर के नौकर बाहर आ जाते थे और बेकर्स से अपने लिए ब्रेड खरीदते थे। उस समय राइटर और उसके फ्रेंड्स भी दौड़ दौड़ कर बेकर्स की तरफ भाग जाते थे और बेकर्स के बास्केट में से अपने लिए ब्रेड सेलेक्ट करते थे। कई बार उनकी किस्मत अच्छी होती थी और उनके हाथ स्वीट ब्रेड भी लग जाती थी। बेकर्स की बैम्बू स्टिक बहुत स्पेशल होती थी। उस बैम्बू को ज़मीन पर पटकने से झंग झंग की साउंड आती थी। बेकर्स एक हाथ से अपने सिर पर रखी हुई पाव ब्रेड की बास्केट को सहारा देता था और दूसरे से बैम्बू स्टिक को ज़मीन पर पटकता था। जब भी कोई उसके पास ब्रेड खरीदने आता था, वो बैम्बू को अपने बास्केट पर रख देता था और राइटर और उसके फ्रेंड बास्केट को बास्केट में देखते थे। उन दिनों में ब्रेड और चाय खाने का मज़ा ही कुछ और था। राइटर को ब्रेड का बहुत शौक था। उस समय गांव में होने वाले सारे फंक्शंस पर बेकर्स की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा होती थी। गांव वाले स्वीट ब्रेड जिसे बॉल कहा जाता था, उसके बहुत शौकीन थे। इन स्वीट ब्रेड्स के बिना शादी में मज़ा ही नहीं आता था। क्रिसमस या कोई भी अनदर फेस्टिवल पर सैंडविच केक बहुत स्पेशल होती थी और ये सारी चीज़ें ब्रेड से बनाई जाती थी। इस वजह से बेकर्स की भट्टी को गांव में बहुत इंपॉर्टेंस दिया जाता था। बेकर्स या ब्रेड बेचने वाले एक स्पेशल टाइप की ड्रेस पहनते थे, इसे कभाई कहा जाता था। ये एक पीस की लॉन्ग फ्रॉक होती थी और ये इसके घुटनों के घुटनों तक जाती थी। राइटर के चाइल्डहुड डेज पे बेकर एक ऐसी पैंट पहनते थे जो फुल पैंट के कंपैरिजन में हाफ होती थी। आज भी जब वहाँ कोई ऐसी पैंट्स पहनता है तो लोग बोलते हैं कि उसने पैडर की तरह पैंट पहनी है। बेकर्स अपने बिल का बिल मंथ के लास्ट में लेते थे। घर में पूरे बिल को दीवार के पेंस दीवार पे पेंसिल से लिखा जाता था। उन दिनों ब्रेड बनाना बहुत बढ़िया काम था। बेकर्स आमतौर पर समृद्ध होते थे, उनकी फैमिलीज कभी भूखी नहीं रहती थी। उनका जो फैटनेस या मोटापा इस बात को दर्शाता था कि वो कितने खुश हैं। तो गाइस ये चैप्टर का पार्ट वन यहीं पे एंड होता है। और
अब बढ़ते हैं अपन अपने नेक्स्ट पार्ट की ओर।
आज की स्टोरी का टाइटल है Glimpses of India कुर्ग, जो कि इस चैप्टर का पार्ट टू है। सबसे पहले इस स्टोरी के राइटर का नाम है लोकेश एब्रोल। गाइस एक्चुअली में कुर्ग कर्नाटका का एक स्मॉल डिस्ट्रिक्ट है जिसे कोडागू भी कहते हैं। ये एक्चुअली में कोस्टल एरिया मैंगलोर और मैसूर के बीच में पड़ता है। ये एक बहुत ब्यूटीफुल प्लेस है। राइटर कहते हैं ये स्वर्ग का छोटा सा टुकड़ा भगवान के यहाँ से आया हुआ है। ये कर्नाटका का सबसे स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट है। कुर्ग अपने कॉफ़ी प्लांटेशंस, मसालों और एवरग्रीन फॉरेस्ट की वजह से बहुत फेमस है। इस एरिया का थर्टी परसेंट पार्ट एवरग्रीन फॉरेस्ट से कवर्ड है। इस एरिया में आने का सबसे बेस्ट सीजन सितंबर और मार्च के बीच में है। यहाँ का मौसम बहुत ब्यूटीफुल है। हवा कॉफ़ी के फ्रेगनेंस से भरी हुई है। हर जगह ब्रिटिश कोलंबिया के ब्यूटीफुल पैलेसेस बने हुए हैं। कुर्ग के लोग इंडिपेंडेंट और ब्रेव हैं। वो लोग यूनानी और अरब वंश के हैं। एक स्टोरी के अकॉर्डिंग सिकंदर की ट्रुप्स का एक पार्ट वापस नहीं आया और यहीं पे बस गया। उन्होंने लोकल पीपल के बीच में ही मैरिज कर दी। ये ट्रेडिशन ब्रेवरी के कस्टम्स से, मैरिज के कस्टम से और कुछ रिलीजियस प्रोग्राम से शो की जाती है। एक दूसरी थ्योरी ये कहती है कि ये लोग बिलियनियर हैं। ये बात जो वो कोट पहनते थे वो शो करती थी। ये कोट बिलियनियर और कोट पीपल्स के तरह पहने जाने वाले कुफिया के फॉर्म में होते हैं। कुर्ग होम्स में हॉस्पिटैलिटी के कस्टम्स हैं। वो लोग बहुत ब्रेव है और उनके ब्रेवनेस के किस्से बहुत ज़्यादा फेमस हैं। कुर्ग रेजिमेंट इंडिया आर्मी में सबसे डेकोरेटिव रेजिमेंट है। इंडियन आर्मी के पहले चीफ जनरल मिस्टर करियप्पा भी कुर्ग से थे। आज भी कोडागू के पीपल के पास लाइसेंस है कि वो बिना किसी परमिशन के फायर आर्म्स रख सकते हैं। यहाँ बहुत ब्यूटीफुल प्लेसेस भी हैं जिनका मज़ा विजिटर्स और टूरिस्ट लोग इजीली ले सकते हैं। इस पूरे डिस्ट्रिक्ट में सिर्फ एक ही रिवर है जिसका नाम कावेरी है और इसको भी अपना रिवर वाटर कुर्ग के माउंटेन से मिलता है। ये रिवर बहुत ही साफ पानी और महासीर फिशों से भरा हुआ है।
बहुत डिफरेंट टाइप के एनिमल भी दिखाई देते हैं। यहाँ बटरफ्लाई और हनी बीज नेचर को एक अलग ही स्वीटनेस देती है। कुर्ग के ब्यूटीफुल माउंटेन्स और रिवर्स पर बाइक राइडिंग, राफ्टिंग और ऐसे सब एडवेंचरस स्पोर्ट्स करने में मज़ा ही आ जाता है। यहाँ ट्रैकर्स को ट्रैकिंग के लिए बहुत ब्यूटीफुल एरिया मिल जाता है। ब्रह्मगिरी हिल्स के टॉप से पूरे कुर्ग डिस्ट्रिक्ट का ब्यूटीफुल सीन देखने में तो मज़ा ही आ जाता है। पास ही में एक 64 एकड़ का आइलैंड भी है जिसका नाम निसार डैम है। इस तक रोपवे के थ्रू जाया जा सकता है। यहाँ पे ट्रेवलर्स के लिए बाइलाकुप नाम की जगह बोनस के फॉर्म में है, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे तिब्बतिन मॉन्क्स हैं जो अपने रेड और येलो ड्रेसेस पे दिखाई देते हैं। वो दिखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं। और लास्ट में राइटर ये बोलते हैं कि ये मॉन्क्स विजिटर्स की तरफ से देखे जाने के लिए एक सरप्राइज के फॉर्म में। ये एरिया कुर्ग इंडिया के हार्ट और उसके सोल में फिक्स्ड है। तो गाइज ये चैप्टर यहीं पे एंड होता है।
अब पढ़ते अपन।
आज की स्टोरी का टाइटल है Glimpses of India tea from Assam. एक शुरू करते हैं। सबसे पहले इस स्टोरी के राइटर का नाम है अरूप कुमार दत्त। ये स्टोरी स्टार्ट होती है दो फ्रेंड्स से जिनका नाम था राजवीर और प्रंजोल। प्रंजोल असम का रहने वाला था। वो एक्चुअली में दिल्ली के स्कूल में पढ़ता था। प्रंजोल के फादर असम में रहते थे। वो टी गार्डन्स के मैनेजर थे। प्रंजोल ने राजवीर को समर वेकेशन पे असम आने के लिए इनविटेशन दिया। उन्होंने असम के लिए ट्रैवल करना स्टार्ट कर दिया। रास्ते में ट्रेन एक स्टेशन पर रुकी तो एक चाय वाला आया। उन्होंने चाय ली और पीना स्टार्ट किया। चाय पीते पीते राजवीर ने प्रंजोल से कहा, वर्ल्ड में 80 करोड़ से ज़्यादा कप चाय डेली बेसिस पे पी जाती है। तो प्रंजोल ने कहा, हाँ यार सच्ची में चाय तो बहुत पॉपुलर है। अब प्रंजोल जो अपने डिटेक्टिव स्टोरीज बुक पढ़ रहा था फिर से उसमें बिजी हो गया, लेकिन राजवीर चलती हुई ट्रेन से बाहर देखने लगा। बाहर का सीन बहुत ब्यूटीफुल था। उस रास्ते पे बहुत सारे पैडी फार्म्स थे और सारे तरफ टी गार्डन्स और उनके साथ उनमें टी के लीव्स भी थे। राजवीर इस ब्यूटीफुल सीन से बहुत ज़्यादा फैसिनेट हो गया था। वहाँ पर बहुत ब्यूटीफुल ट्रीज भी थे। वो बहुत एक्साइटेड हो गया, लेकिन प्रंजोल उतना एक्साइटेड नहीं था और ना ही उसने प्रंजोल के एक्साइटमेंट में इंटरेस्ट लिया, क्योंकि उसके चाइल्डहुड डेज तो उन टी गार्डन्स में ही स्पेंड हुए थे और आसाम उसका होम टाउन भी था। उसने राजवीर को बताया कि आसाम में largest number of tea gardens present है। आगे राजवीर ने कहा, इस बात का तो किसी को नहीं पता कि चाय की डिस्कवरी आखिर हुई कैसे। उसने प्रंजोल को बताया कि चाय की डिस्कवरी के साथ बहुत सारी स्टोरीज अटैच्ड है। एक स्टोरी के अकॉर्डिंग चाइनीज किंग ने कोइंसिडेंटली इसकी खोज कर दी थी। वो हमेशा पानी को बॉईल करके पीते थे। एक दिन बर्तन के नीचे जलती हुई ब्रांचेस में से एक्सीडेंटली ब्रांचेस पानी में आ गए और पानी की और पानी में खुशबू आ गई। और ये कहा जाता है कि जो भी ब्रांचेस उस पानी में गिरे थे वो टी ब्रांचेस थे। दूसरी स्टोरी के अकॉर्डिंग एक बुद्धिस्ट मॉन्क जिसका नाम बोधिधर्म था, जिन्हें मेडिटेशन करते वक्त नींद आ जाती थी, उन्होंने अपनी आईलिड्स काट डाली। उनकी आईलिड से टेन टी प्लांट्स ग्रो हो गए। इन प्लांट्स को बॉइल्ड वाटर में डालकर पीने से नींद गायब हो जाती थी। राजवीर ने प्रांजल को बताया कि सबसे पहले चाय को चाइना में पिया गया। चाय और चीनी जैसे वर्ड्स चाइना के ही हैं। चाय यूरोप में सिक्सटीन सेंचुरी में आई। शुरू में इसे एक मेडिसिन के फॉर्म में यूज़ किया गया था, बट बाद में ये एक डेली बेवरेज के फॉर्म में बन गई। अब राजवीर और प्रांजल दोनों मरियानी स्टेशन पहुंचे। प्रांजल के मदर फादर ने उनका वेलकम किया। वे उन्हें कार में डेखियाबारी टी स्टेट ले गए। इस टी स्टेट के मैनेजर प्रांजल के फादर थे। रोड्स के दोनों साइड बहुत सारी टी बुशेस थी। अपने बैक पर रखे हुए बास्केट्स के साथ बहुत सारी वुमेन टी टी लीव्स को प्लक कर रही थी। वे वहां पर नई लीव्स उगने के सीजन में आए थे। राजवीर ने कहा, ये सीजन मई से जुलाई तक चलता है। इस सीजन के बीच में बहुत बेस्ट क्वालिटी के टी क्रॉप्स ग्रो होते हैं। प्रांजल के फादर ने राजवीर से कहा, राजवीर तुम टी प्लांटेशन के बारे में बहुत कुछ जानते हो। अब राजवीर बोलता है, वो तो है अंकल, पर मैं यहाँ पे बहुत कुछ सीख भी सकता हूँ। तो गाइज ये
इसकी स्टोरी का टाइटल है Madam Rides The Bus, जिसके राइटर का नाम है वली कनन। तो सबसे पहले इस स्टोरी में एक एट ईयर ओल्ड गर्ल थी, फर्स्ट बस राइड के बारे में बताया गया है। उस गर्ल का नाम था वैली मई, जिसको सब लोग वैली करके बुलाते थे। वो बहुत ही क्यूरियस गर्ल थी, उसे नई नई चीज़ें जानने का बड़ा उत्सुकता रहता था। उसके घर के आसपास कोई फ्रेंड नहीं थे। उसके घर के बाहर खड़े होकर बाहर क्या हो रहा है ये देखने में बड़ा मज़ा आता था। उसे इन सब चीज़ों को देखकर एक बहुत ही अनयूजुअल सा एक्सपीरियंस हो गया था। गली के बाहर सबसे ज़्यादा उसे बस अट्रैक्ट करती थी, जो हर एक घंटे में वहाँ से गुजरती थी। वो बस उस विलेज एरियाज़ और सिटी एरियाज़ के बीच चलती थी। जब भी बस वहाँ से गुजरती, नए नए पैसेंजर्स को देखकर वैली को बहुत अच्छा फील होता था। डेली बस को देखने से उसको भी अब बस राइड करने का शौक चढ़ गया था। वो भी अब एक बस राइड करना चाहती थी। अब वैली जो भी पर्सन उसके नेबर में रहते थे या जो बस में ट्रैवल करते थे, उनकी बातों को बड़े ध्यान से सुनती। उसने उनकी बातों सुनकर कुछ नए क्वेश्चंस कर कर बस राइड के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर ली। उसे ये पता चल गया था कि सिटी रूट में जाने के लिए टोटल 45 मिनट लगते हैं और इसके बीच का डिस्टेंस 6 मील का है। उसने उसके फेयर भी पता किया और उसे पता चल गया कि एक टाइम ट्रैवल करने का 30 पैसा लगता है। अब वैली ने इस फर्स्ट राइड को करने की ठान ली।
उसने बलून्स, खिलौने, चॉकलेट और बाकी चीज़ों को साइड रख के अपना हर एक पैसा बचाया। वो पैसा इकट्ठा करने की वजह से गांव के मेले और झूलों में जाना बंद कर दिया था। अब इस तरीके से उसने साठ पैसा सेव कर लिया और अपनी फर्स्ट बस राइड के लिए तैयार थी। उसने कुछ प्लान्स रेडी किए। वो घर से कैसे भागेगी, उसको ये बात पता थी कि उसकी मदर दोपहर में दो बजे के बाद सोती है। उसने ये सोचा कि जब उसकी मदर सो रही होगी तो वो अपनी राइड के लिए निकलेगी। उसने एक बजे निकलने का सोचा जिससे वो दो पैंतालीस तक वापस आ जाए। जिस बस में वैली ट्रैवल करने वाली थी उसका कंडक्टर शौक रह गया, बट उसका कॉन्फिडेंस देख उसने उसे बस में ट्रैवल करने के लिए अलाउ कर दिया। उस बस का कंडक्टर खुश मिजाज था। उस उसे पता था कि वैली इस बात को पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कह रही है। उसने वैली को मैडम के नाम से पुकारा और बस में सबको बोला, प्लीज़ मैम को सीट दो और इनके लिए रास्ता बनाओ ताकि ये चढ़ सके। बस में मैक्सिमम सात से आठ लोग थे। सब लोग उस पर हंस रहे थे। वैली भी जैसे तैसे करके अपने शर्मीलेपन पर काबू किया और बैठ गई। वैली बस को ध्यान से देखती है। उसमें अच्छे गद्दे वाले सीट्स थे और विंडोज़ पर भी अच्छे कांच लगे हुए थे। अब वैली बस के बाहर झांकने की कोशिश करती है। उसकी हाइट छोटी होने की वजह से उसे सीट पर खड़ा होकर बाहर का नज़ारा देखना पड़ा। बस एक लेक के किनारे से चल रही थी। उसने बहुत ब्यूटीफुल ट्रीज और खेत को देखे, नीले आसमानों को देखा। वहाँ उस बस में बैठे लोगों ने उसे कहा कि वो सीट पे खड़ी ना हो, वो गिर सकती है और उसे चोट लग सकती है। उसने उस व्यक्ति को जवाब दिया कि वो बच्ची नहीं है, वो बड़ी हो गई है और उसने बस का पूरा फेयर दिया है तो वो जो चाहे उस सीट के साथ कर सकती है। कंडक्टर ने भी उसे बोला, जब बस मुड़ेगी तो उसका बैलेंस बिगड़ सकता है और वो गिर सकती है। बट वैली ने उसको भी इग्नोर कर दिया। नेक्स्ट स्टॉप पर कुछ और लोग भी चढ़े। उसमें वो अपनी सीट खोना नहीं चाहती थी, इसलिए वो बैठ गई। एक ओल्ड लेडी वैली के पास आकर बैठ गई। वैली ने जब उस लेडी को देखा तब वो उसे बड़े अजीब लगी। उसने बहुत बड़ी बड़ी बालियां पहनी थी और मुंह में पान दबा कर रखे थे और पान खा रही थी। उसे लगा कभी भी इनके मुंह से पान गिर सकता है। उस लेडी ने वैली से पूछा कि क्या तुम अकेले सफ़र कर रहे हो? तो उसने बोला हाँ। उसने बताया कि उसके पास टिकट भी है। अब वो लेडी सोचती है कि क्या एक बच्ची के लिए अकेले ट्रैवल करना ठीक है। उसने वैली से पूछा, क्या तुम्हें पता है तुम कहाँ जाना चाहती हो? वैली बोलती है, आप मेरी चिंता मत करो, और फिर से खिड़की के बाहर झांकने लग गई। उसे ऐसा लगता था कि बस कभी भी किसी भी दूसरे व्हीकल से टकरा जाएगी। अब जब उसने देखा कि एक काऊ बस के आगे दौड़ रही है तो वो खुशी से ताली बजाने लगी। अब जब ड्राइवर हॉर्न मार रहा था तब भी वो गाय हट नहीं रही थी। वैली तब तक हंस रही थी जब तक उसकी आंख से आंसू नहीं आ गए। अब जब बस सिटी एरियाज में एंटर करती है तब बहुत सारे लोग वहाँ पर थे। वैली सबको देख रही थी और हैरान हो गई, इतने सारे चीज़ें यहाँ मिलती हैं। अब जब बस स्टैंड पर बस रुकी तो सब लोग उतर गए।
बस वैली उसी में बैठी रही। अब जब कंडक्टर ने उसे उतरने के लिए बोला तब वो नहीं उतरी। उसने पूछा क्यों, तो उसने बताया कि वो सेम बस से वापस घर जाएगी। ये बात सुनकर कंडक्टर ने उसे पूछा ऐसा क्यों, तो उसने बताया कि वो सर बस की राइड लेना चाहती थी। अब कंडक्टर बोलता है क्या तुम्हें बाहर का नज़ारा देखना है, तो बोलते हैं नहीं मुझे डर लगता है। अब वो पूछता है कि क्या उसे कुछ पानी या कोल्ड ड्रिंक वगैरह चाहिए, उसके पास उतने पैसे नहीं हैं। कंडक्टर बोलता है पैसे मैं दे देता हूँ, बट उसने उसकी इस बात को इग्नोर कर दिया। अब बस वापस से चलने लगी। फिर से उसने नज़ारों का आनंद लिया। अब जब वो लौट रही थी तो सड़क के किनारे एक डेड काउ देखी जिसको किसी व्हीकल ने एक्सीडेंटली ठोक दिया था। वो कंडक्टर से पूछती है कि क्या ये वही काउ है जिसे हमने पहले देखा था? कंडक्टर ने कहा हाँ। अब वैली उदास हो गई क्योंकि कुछ टाइम पहले वो बहुत अच्छी काउ लग रही थी। अब वो उदास हो गई थी, बार बार उस काउ के बारे में सोच रही थी। अब वो बाहर भी नहीं देख रही थी, वो बस बैठ गई थी जब तक उसका गांव नहीं आ गया। अब जब वैली बस से उतरी उसने कंडक्टर को बोला फिर मिलेंगे। कंडक्टर ने कहा जब मन करे तुम बस में आ सकती हो। वैली घर पहुंची तो उसने देखा कि उसकी मम्मी जाग गई है और नेबर वाली चाची से बात कर रही है। उसकी चाची ने पूछा तुम कहाँ गए थे, और वैली सिर्फ मुस्कुराई। अब चाची बाहर के बारे में बात कर रही थी। उसकी मम्मी बोलती है कुछ ऐसी बातें होती हैं जिनका हमें ज्ञान नहीं है। वैली भी बोलती है हाँ हाँ कुछ ऐसी बातें होती है जिसके बारे में कोई नहीं जानता। उसकी मम्मी बोलती है तुम कहना क्या चाहते हो, बट अब उसकी चाची बोलती है कि ये तो बच्ची है पर ऐसे ऐसे बातों में इंटरेस्ट लेती है जिसका जिससे इसका कोई वास्ता नहीं है। वो ऐसा शो करती है जैसे वो बहुत बड़ी हो गई है। ये सब सुनकर वैली अंदर ही अंदर मुस्कुराने लगी। वो नहीं चाहती थी कि कोई भी उसकी मुस्कुराहट के बारे में कोई मीनिंग निकाले।
आज की स्टोरी का टाइटल है The Sermon At Benares, जिसके राइटर का नाम है बेटी रेनशॉ। एक्चुअली में सरमन का मीनिंग होता है प्रीचिंग। एक्चुअली ये चैप्टर लॉर्ड बुद्धा के फर्स्ट सरमन यानी फर्स्ट प्रीच पे बेस्ड है जो उन्होंने बनारस में लिया था। एक्चुअली में लॉर्ड बुद्धा का नाम सिद्धार्थ गौतमा था। वो नॉर्थ इंडिया की रॉयल फैमिली में एज अ प्रिंस बॉर्न हुए थे। जब वो ट्वेल्व ईयर्स के थे तब उन्हें हिंदी के स्केर्ड स्क्रिप्ट पढ़ने के लिए भेज दिया गया। इसका मतलब हमारे यहाँ के जो पवित्र हिंदी ग्रंथ है उन्हें पढ़ने के लिए भेज दिया गया। चार साल बाद जब वो वापस आए तब उनकी मैरिज एक रॉयल प्रिंसेस से कर दी गई। बहुत जल्द उनको एक बेटा हुआ। फिर उन्होंने अगले दस साल तक अपनी रॉयल लाइफ जीनी स्टार्ट कर दी। उसके बाद एक्चुअली में उनके लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आ गए। मैं आपको बता दूं कि सिद्धार्थ गौतमा के बचपन में एक संत साधु ने प्रिडिक्ट किया था कि अगर सिद्धार्थ ने अपने लाइफ टाइम में कभी भी दुख देख लिया तो वो संन्यास ले लेंगे। इस डर से उनके फादर ने कभी उनको राजमहल से बाहर ही नहीं निकलने दिया। वो सभी प्रकार के सुख चैन राजमहल में ही प्रोवाइड करते थे ताकि कभी भी वो दुख न देख सकें।
जैसे नेचर में चेंजेस आते हैं, उनकी लाइफ में भी एक बहुत बड़ा चेंज आया। जब वो राउंड मारने के लिए अपने महल से बाहर निकले, तब रास्ते में उनके साथ चार इंसिडेंट हुए। उन्होंने एक सिक पर्सन को देखा, उसके बाद उन्होंने एक ओल्ड मैन को देखा, फिर उन्होंने एक फ्यूनरल देखा और लास्ट में उन्होंने एक संत को भिक्षा मांगते हुए देखा। ये सारे इंसिडेंट्स ने उनकी आंखें खोल दी और उनको ये बात समझ आ गई कि अर्थ में या वर्ल्ड में ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो परमानेंट है, सब चीज़ टेम्पररी है। और उन्होंने अपना राजपाट पीछे छोड़ दिया और नॉलेज गेन करने के लिए निकल गए। सात साल बाद जब वो बहुत परेशान हो गए, तब वो एक पेड़ के नीचे आकर बैठ रहे। एक्चुअली में वो जो ट्री था वो पीपल का ट्री था और उन्होंने एक प्रॉमिस किया कि जब तक उनको अच्छा नॉलेज नहीं मिल जाता वो वहीं बैठे रहेंगे। वो उस ट्री के नीचे मेडिटेशन करने लगे और सात दिन बाद उनके पीछे से रोशनी निकलने लगी। फाइनली उन्हें नॉलेज मिल गई। आज हम उस ट्री को बोधि ट्री के नाम से जानते हैं, जिसको बोलते हैं ट्री ऑफ विजडम। और वहाँ से उन्होंने अपनी न्यूली अडॉप्टेड अंडरस्टैंडिंग्स को पूरे वर्ल्ड में शेयर करना स्टार्ट कर दिया और उस पॉइंट पे वो बुद्धा कहलाए। बुद्धा का मीनिंग होता है अवेकंड। लॉर्ड बुद्धा ने अपना पहला प्रीच गंगा रिवर के घाट पर लिया, जो कि बनारस में था। उनका पहला प्रीच आज तक प्रिजर्व करके रखा गया है। अब बात करते हैं एक लेडी किसा गौतमी की। उसका एक सिंगल सन था और उसकी भी डेथ हो गई। उसके दुख में वो इधर उधर भटक रही थी। वो अपने नेबरहुड में गई। उसने बोला, मुझे कोई मेडिसिन दे दो, मुझे अपने बच्चे को बचाना है। लेकिन इन पीपल ने कहा कि शायद तक वो अपना मानसिक संतुलन खो चुकी है क्योंकि उसके बच्चे की मौत हो गई है। वो जब इधर उधर भटक रही थी तो वो एक आदमी के पास पहुंची और उसने उससे भी वही सेम रिक्वेस्ट की कि प्लीज़ मेरे बच्चे को बचा लो। उसने बोला, देखो मैं तुम्हें मेडिसिन नहीं दे सकता, लेकिन मैं एक ऐसे आदमी को जानता हूँ जो इस चीज़ में तुम्हारी हेल्प करेगा। उसकी मदर ने कहा, प्लीज़ मुझे बताए। उस आदमी ने कहा, जाओ उस साख्या मुनि के पास जाओ जिसको लोग बुद्धा के नाम से जानते हैं। किसा गौतमी बुद्धा की ओर भागी और उनके पैरों में गिरकर रोने लगी। वो कहती है, हे भगवान, प्लीज़ मुझे कोई मेडिसिन दीजिए, मैं अपने बच्चे को बचाना चाहती हूँ। वो भिक्षा मांगने लगी। तब बुद्धा ने जवाब दिया था, ठीक है, मैं तुम्हारे बच्चे को बचाऊंगा, पर मुझे उसके लिए मस्टर्ड सीड्स की ज़रूरत है। वो भी एक ऐसे घर से चाहिए जहाँ पर आज तक कभी किसी की मौत नहीं हुई हो। मस्टर्ड सीड्स लेकर आओ, मैं तुम्हारे बच्चे को एकदम इजीली बचा लूँगा। अब किसा गौतमी हर जगह जाकर एक ही क्वेश्चन पूछती है, क्या तुम्हारे यहाँ आज तक कोई डेथ हुई है? हर जगह से सिर्फ एक ही आंसर मिलता है, हाँ। बहुत सारे जगह ट्राई करने के बाद उसे एक भी घर ऐसा नहीं मिला जहाँ किसी की भी डेथ नहीं हुई हो। वो सब लोग जिनसे उसने एक ही क्वेश्चन पूछा था, उनके पास मस्टर्ड सीड्स अवेलेबल तो थे, बट बुद्धा के कंडीशंस के अकॉर्डिंग वो किसी काम के नहीं थे और एट लास्ट उसके अपने सारे एक्सपेक्टेशंस खो दिए और फिर वो एक जगह बैठकर रोने लगी और ये सोचने लगी कि उसकी किस्मत कितनी ख़राब है। वो बहुत दुखी और परेशान थी। अब वो शहर के बाहर लाइट्स को देखती रही। लाइट्स बार बार ऑन ऑफ हो रही थी। उस ही वक्त उसके पास एक आइडिया आया और वो ये सोचने लगी कि एक पर्सन की लाइफ भी इन लाइट्स की तरह ही है जो बार बार फ्लिक करते रहती है और फिर ऑफ हो जाती है। लाइफ साइकिल और डेथ नेचर के अनएक्सपेक्टेड पार्ट है। और फिर उसको होश आया कि वो अपने दुख में इतनी कितनी ज़्यादा सेल्फिश हो गई थी। अब उसको ये पता चल गया कि जो भी इस वर्ल्ड में बॉर्न होता है उसका एक ना एक दिन डेथ भी होता है। इंसान ही नहीं, इस दुनिया की सभी चीज़ें मॉर्टल हैं, उसे कभी ना कभी तो ख़त्म होना ही है। लॉर्ड बुद्धा कहते हैं हम मॉर्टल्स इसलिए हैं क्योंकि हमने कभी दुख दर्द परेशानियां को ठीक वे में नहीं लिया। हमारी लाइफ में दुख दर्द परेशानियां इसलिए हैं क्योंकि हमने इस फैक्ट को अपनाया ही नहीं है, यानी हम इस फैक्ट को भूल चुके हैं जो बॉर्न होता है उसकी डेथ भी होती है। और अगर हम इस चीज़ को हमेशा याद रखेंगे, फ्री रखेंगे, इस दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है कि आप डेथ को अवॉइड कर सके। एक बात तो क्लियर है, डेथ किसी को नहीं छोड़ती। डेथ से तो हमें खुद अपने लोग ही नहीं बचा सकते। इसमें में जो इस ट्रूथ को जानता है और लॉस होने पर भी खुश रहता है, वो लॉर्ड बुद्धा के अकॉर्डिंग बहुत नॉलेजेबल है। लॉर्ड बुद्धा के अकॉर्डिंग कितनी भी बड़ी परेशानी क्यों ना हो, हमें उसका सामना करना चाहिए, क्योंकि अगर हम उसी बात को बार बार सोचते रहे तो इससे सिर्फ हमारा मेंटल हेल्थ डाउन होगा और हमारा जो मेन पीस है माइंड का वो भी बिगड़ जाएगा। इससे हमारे दुख दर्द और भी बढ़ जाते हैं। हर पर्सन को दुख और सुख के बीच में बहुत बड़ा गैप बनाना चाहिए। इससे हम सब फॉरएवर खुश रह पाएंगे।
इस स्टोरी का टाइटल है the proposal. बेसिकली ये चैप्टर एक रशियन प्ले है जिसके ड्रामेटिस्ट का नाम है चेखोव और ये प्ले 1888-89 में लिखा गया था। इस प्ले में बेसिकली तीन कैरेक्टर्स हैं। पहले हैं चुबकोव जो कि एक लैंड ओनर था, दूसरे हैं उनकी बेटी नतालिया और तीसरे हैं उनके नेबर में रहने वाले एक और लैंड ओनर लोमोव जो कि चुबकोव से थोड़े छोटे हैं। बेसिकली ये प्ले स्टार्ट होता है चुबकोव के घर से जिसमें लोमोव एंटर करता है। उसने पार्टी ड्रेस और ग्लव्स पहन रखी है। चुबकोव उनको ग्रीट करता है और वो लोमोव से बहुत पोलाइटली बात कर रहे थे। वो पूछते हैं कि लोमोव तुम यहाँ क्यों आए हो और बताओ तुम्हारे क्या हालचाल है। अब लोमोव भी चुबकोव से उसके हालचाल पूछता है और फिर चुबकोव लोमोव को बोलता है आओ बैठो। लोमोव के ड्रेस को देखकर चुबकोव कमेंट करते हैं, मेरे प्यारे एंजल लगता है कोई स्पेशल ओकेजन है, बताओ तो ज़रा वो क्या है। अब लोमोव बोलता है नहीं कोई स्पेशल ओकेजन नहीं है, मैं तो सिर्फ हालचाल पूछने आया था।
चुपकोव अभी बहुत क्यूरियस था, इसलिए वो फिर से उसके स्पेशल ड्रेस का रीज़न पूछता है। लोमोव अब चुपकोव को बोलता है, आपने मेरे बैड टाइम में मेरी बहुत हेल्प करी है और वो बहुत एक्साइटेड हो रहा था। अपनी एक्साइटमेंट को कम करने के लिए वो पानी पीता है। चुपकोव को लग रहा था कि ये शायद यहाँ पे कुछ पैसे मांगने आए हैं, लेकिन चुपकोव पैसा देना नहीं चाहता था। अब लोमोव जो बहुत एक्साइटेड था, थोड़ा नर्वस होके चुपकोव को कहता है, मेरी ऐसी सिचुएशन बनी हुई है जिसमें आप सिर्फ मेरी मदद कर सकते हो। लोमोव बोलते हैं, शायद मुझे ये सब बातें कहने का कोई हक नहीं है, फिर भी मैं कह रहा हूँ। चुपकोव बोलता है, सीधा पॉइंट टू पॉइंट बात करो, एक्चुअली तुम कहना क्या चाहते हो? अब लोमोव फाइनली चुपकोव से कहता है कि वो चुपकोव की बेटी नतालिया को मैरिज प्रपोजल देने आया है। ये सुनकर चुपकोव भी खुश और एक्साइट हो जाता है। उसे लग रहा था कि अब उसकी इच्छा पूरी हो जाएगी। अब चुपकोव लोमोव को किस करता है और खुशी खुशी कहता है कि वो जल्दी नतालिया को ये बात बता देगा। तो लोमोव बोलता है, मिस्टर चुपकोव, क्या नतालिया अभी रेडी है? तो चुपकोव बोलता है, हाँ क्यों नहीं, उसे कोई दिक्कत नहीं होगी। अब नतालिया को बुलाता है और फिर वहाँ से चला जाता है ताकि वो लोग प्राइवेट कन्वर्सेशन कर सके। कन्वर्सेशन करने से पहले लोमोव बहुत ज़्यादा नर्वस था। उसे लग रहा था कि शायद उसके मन में जो भी है नतालिया के लिए उसे साफ साफ कह देना चाहिए, वरना मैरिज का ये प्रपोजल बिगड़ सकता है। ये कन्वर्सेशन उसके लिए एक एग्जामिनेशन की तरह था। वो नतालिया को बोलना चाहता है कि नतालिया उसके लिए परफेक्ट है। वो नतालिया को बोलने की सोचता है, मुझे तुम जैसे excellent housekeeper, well educated person और कहाँ मिलेगी। वो ये सब सोचकर बहुत एक्साइट हो रहा था। लोमोव थर्टी फाइव ईयर्स का ऑलरेडी हो चुका था। वो अब अपना घर बसाना चाहता था। उसको एक डिसीज भी थी जिसमें अगर वो ज़्यादा नर्वस होता है तो उसके हार्ट बीट बढ़ जाता था और वो अपसेट भी हो जाता था। उसके लिप्स काँप रहे थे, वो ढंग से सोया भी नहीं था। जब वो सोने की कोशिश करता तो उसके शोल्डर और हेड में अलग सा पेन होता था और बिल्कुल फ्रेश फील नहीं करता था। ऐसा उसके साथ कुछ कुछ बीस मिनट के लिए होता था। अब नतालिया एंटर करती है। नतालिया उसको देख शॉक हो गई क्योंकि उसके फादर यानी चुपकोव ने बताया था कि कोई मर्चेंट या बिजनेसमैन अपना कुछ सामान लेने के लिए वहाँ आएगा। वो नतालिया से उसका हालचाल पूछता है। नतालिया उसे बोलती है, तुम कंफर्टेबल हो जाओ, और उसे लंच ऑफर करती है। उसके ड्रेस को देखकर वो क्वेश्चन करती है, क्या तुम किसी पार्टी में जा रहे हो? लोमोव नतालिया को बहुत रिस्पेक्ट दे रहा था। वो बोलता है, तुम जानकर हैरान रह जाओगी, और बोलता है शायद तुम्हें गुस्सा भी आ जाए। वो बहुत अजीब फील कर रहा था। नतालिया बोलती है, क्या बात है, साफ साफ बोलो। लोमोव बोलता है, जैसा कि तुम जानती हो हम दोनों की फैमिली में रिलेशंस बहुत अच्छे हैं। मेरे अंकल और आंटी तुम्हारे पेरेंट्स की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। वो बोलता है, हमारी फैमिली के लैंड भी मिलते हैं, इवन हमारे ऑक्सन मीडोज भी तुम्हारे ब्रिज वुड्स को टच करता है। मैं आपको बता दूं, ऑक्सन मीडोज वो ग्रासलैंड होते हैं जहाँ गाय भैंस लोग घास चरते हैं, और ब्रिज वुड्स यानी ब्रिज ट्री से है।
ये सुनते ही नतालिया लोमोव को बोलती है, सॉरी मैं तुम्हें इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन अभी तुमने बोला हमारा ऑक्सन मीडोस। नतालिया बोलते हैं क्या वो वाकई में तुम्हारे हैं? लोमोव बोलता है हाँ हाँ बिल्कुल। अब नतालिया बोलती है कुछ भी बात मत करो, वो तुम्हारे नहीं हमारे हैं। लोमोव बोलता है नहीं हमारे हैं। नतालिया बोलती है चलो ठीक, ज़रा तुम मुझे एक्सप्लेन करो कि वो कैसे तुम्हारे हैं। नतालिया बोलती है ज़रा सोचना तो वो कितने साल से तुम्हारे हैं। लोमोव बोलता है कितने साल से तुम्हारा क्या मतलब है, हमेशा से ही हमारे हैं। वो बोलता है कि उसके पास प्रूफ है कि ये लैंड उनका है। वो कहते हैं कि उस उसके आंटी के ग्रैंड मदर ने नतालिया के फादर के ग्रैंड फादर के फार्मर्स को सिर्फ चालीस साल के लिए दिया था, वो भी ताकि वो फ्रीली यूज़ कर सके, बट उन्होंने उसका मिसयूज़ किया, जैसे कि वो उनका ही हो। इस बात पर नतालिया एग्री कर नहीं रही थी। वो कहती है उसने अपने चाइल्डहुड डेज से उसके ग्रैंडफादर और ग्रेट ग्रैंडफादर से कि ये उनका लैंड है, एक मार्च तक एक्सटेंड है जिसमें ऑक्सन मीडोज भी आते हैं, और उसे उनकी बात का पूरा भरोसा है और यहाँ कोई आर्ग्यूमेंट ही नहीं उठता। लोमोव बोलता है अरे यार ठीक है, मैं तुम्हें प्रूफ दिखा देता हूँ। नतालिया बोलती है यहाँ कोई मजाक नहीं चल रहा है, ये लैंड लगभग तीन सौ साल से उनके नाम है, हालांकि उस लैंड का प्राइस ज़्यादा नहीं है, बट फिर भी वो आर्ग्यूमेंट के बाद डिसअपॉइंट हो जाती है। लोमोव बोलता है तुम शायद एक बार मेरी बात सुन सकते हो। वो फिर से अपनी आंटी वगैरह की बात करना स्टार्ट करता है। नतालिया उसको इंटरप्ट करके बोलती है मैं सब आंटी ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर नहीं जानती, ऑक्सन मीडोज हमारे हैं, थे और हमारे रहेंगे। लोमोव बोलता है वो हमारे हैं। वो नतालिया को बोलता है मुझे ऑक्सन मीडोज नहीं चाहिए, लेकिन मैं अपने सिद्धांतों पर वर्क कर रहा हूँ। अब नतालिया तो लोमोव का ये बिहेवियर देख के शौक होती है। वो बोलती है कि जब हमारी फैमिली ने लास्ट ईयर तुम्हारी मदद की थी तो मुझे लगा तुम खुश होगे, और तुम्हारे इस बिहेवियर से मैं बहुत डिसअपॉइंट हूँ, तुमने हमारी कभी रिस्पेक्ट नहीं की। लोमोव बोलता है क्या तुम हमें लैंड थीफ समझ रही हो? वो बोलता है आज तक जो चीज़ें मुझे मेरी नहीं लगी मैंने उस पर कभी अपना कब्जा नहीं जमाया, लेकिन ऑक्सन मीडोज हमारे हैं तो मेरे बोलने का हक भी बनता है। इस तरह से दोनों में तू तू मैं मैं चालू हो जाती है। लोमोव अब चिल्लाने लगता है। नतालिया भी बोलती है ये मेरा घर है, यहाँ चिल्लाना नहीं चलेगा, अपने घर में जाके चिल्लाओ। लोमोव बोलता है उसके चिल्लाने की वजह उसके हार्ट रेट इंक्रीज होने की वजह से है। वो अब भी यही बोल रहा था कि ऑक्सन मीडोज हमारे हैं। अब इतने में ही चुपकोव आ जाता है और पूछता है तुम लोग क्यों चिल्ला रहे हो? नतालिया बोलती है पापा इसे बताओ ऑक्सन मीडोज किसके हैं? चुपकोव कहता है वो तो हमारे हैं। लोमोव बोलता है एक मिनट, वो आपके कैसे हो गए? वो फिर अपनी वही स्टोरी सुनाता है, इस तरह से ऑक्सन मीडोज हमारे हैं। अब चुपकोव भी बोलता है हाँ एक मिनट, उस वक्त फार्मर्स को वो लैंड इसलिए फ्री यूज़ करने दिया गया, उस वक्त प्रॉपर्टी डिस्प्यूट चल रहा था, लेकिन बाद में ऑक्सन मीडोज हमारे हो गए थे। अब इतने में लोमोव को गुस्सा आ गया। अब चुपकोव बोलता है अगर तुम ऐसा बिहेवियर रखोगे तो मैं ऑक्सन मीडोज फार्मर्स को दे दूंगा। चुपकोव बोलता है तुम मुझसे रिस्पेक्ट से बात करो, मैं बड़ा हूँ। लोमोव बोलता है मेरे चिल्लाने की वजह आप ही तो। लोमोव चुपकोव को बोलता है आप बहुत बड़े लैंड चोर हो और एक बेकार नेबर।
लोमोव बोल रहा था, अब ये मैटर कोर्ट केस लेके जाऊंगा और ये प्रूव करूंगा कि ऑक्सन विंडोज मेरा है। चुपकोव बोलता है, हाँ हाँ ले जाओ, तुम पूरे फैमिली मेंबर्स बस यही करना तो जानते हो। वो बोलता है, तुम लोमोव होते ही ऐसे हो, तुम्हारे दादाजी बहुत बड़े पियक्कड़ थे और तुम्हारी आंटी एक आर्किटेक्ट के साथ भाग गई। अब ये सब सुनकर लोमोव के सर में प्रेशर पड़ रहा था। अब वो कांपने लगता है और बोलता है, प्लीज़ कोई मेरी हेल्प करो, मुझे पानी दो, मुझे चक्कर आ रहा है, मेरे पैर सुन पड़ रहे हैं। उसे ऐसा लगता है कि वो मर रहा है और जैसे तैसे करके वो दरवाजे के पास पहुंच गया। चुपकोव बोलता है, जाओ निकलो यहाँ से, कभी वापस आने के बारे में सोचना भी मत। नतालिया बोलती है, what the type of rascal is, ऐसे पड़ोसी होने ही नहीं चाहिए, मॉन्स्टर। चुपकोव बोलता है, पता नहीं कहाँ से कैसे लोग प्रपोजल लेके आ जाते हैं। इस बीच में नतालिया चुपकोव से पूछती है, आप कौन से प्रपोजल के बारे में बात कर रहे हैं? चुपकोव बोलता है, वो तुम्हारे लिए मैरिज प्रपोजल लेके आया था। नतालिया बोलती है, क्या वो मुझे प्रपोज करने आया था? नतालिया बोलती है, अरे यार उसे जल्दी बुलाओ। चुपकोव बोलता है, उसे क्यों बुलाना है भला? नतालिया बोलती है, ओ गॉड ये चल क्या रहा है? चुपकोव बोलता है, तुम बैठो, ड्रीम पे टीम बनाओ, उसको बुलाने का काम मैं कर लेता हूँ। लोमोव जब वापस आया तो वो थका हुआ लग रहा था। नतालिया बोलती है, हम आपको सॉरी कहते हैं। वो बोलती है, मुझे याद आ गया, ऑक्सन मिडोज तो तुम्हारे ही हैं। लोमोव बोलता है, अरे यार मैंने तो पहले ही कहा था कि वो हमारे हैं। नतालिया बोलती है, छोड़ो ये सब, अब ये बताओ शूटिंग कब से स्टार्ट करना है? लोमोव बोलता है, हाँ हाँ शूटिंग तो करना है, लेकिन ओवन हार्वेस्टिंग के बाद करेंगे, क्योंकि मेरा डॉग अभी अच्छे से चल नहीं पा रहा है। नतालिया बोलती है, अब क्या हुआ? लोमोव बोलता है, शायद पैर में मोच आ गया है या किसी डॉग के साथ झगड़े के वजह से हुआ होगा कुछ। बेचारा मेरा डॉग, उसे मैंने पूरे 125 रूबल्स में खरीदा था। नतालिया बोलती है, बाप रे ये तो बहुत बड़ा अमाउंट है, उसके पापा ने तो अपने स्क्वीजर डॉग के लिए 85 रूबल्स ही दिए और वो डॉग तुम्हारे डॉग से काफ़ी अच्छा भी है। अब लोमोव हंस के बोलता है, तुम बोलते हो वो डॉग मेरे डॉग से अच्छा है? कुछ भी ऐसा हो ही नहीं सकता। नटालिया बोलती है, मेरा डॉग बेस्ट है। लोमोव बोलता है, तुम्हारे डॉग को तो हंटिंग भी अच्छे से नहीं आती। लोमोव ये भी बोलता है कि तुम्हारे डॉग के दोनों जबड़े का साइज भी अलग है और ऊपर वाला लोअर वाले से बड़ा है। नतालिया बोलती है, तुमने उसके जबड़े का साइज मेजर कर लिया? ओ गॉड। नतालिया बोलती है, तुम्हारा डॉग तो बहुत ज़्यादा अगली और लेजी है। अब लोमोव बोलता है, माना वो अगली है पर पांच स्क्वीजर के कंपेयर में बहुत अच्छा है, तुम्हारा डॉग तो पच्चीस रूबल में बिक जाएगा। नतालिया गुस्से में आकर बोलती है, पहले तुमने अपने ऑक्सन मिडोज झूठ बोल के अपने नाम किए, अब बोलते हो कि डॉग्स भी तुम्हारे ही बेटर है, लगता है तुम्हारा सनक गया है। फिर उनकी लड़ाई चालू हो जाती है कि किसका डॉग अच्छा है। लोमोव बोलता है, मेरा डॉग हंड्रेड टाइम्स तुम्हारे डॉग से बेटर है। अब लड़ाई से लोमोव की हार्ट बीट फिर इंक्रीज हो जाती है। नतालिया चुप हो जाओ, इतने में चुपकोव आ जाता है। नतालिया पूछती है, पापा आप ही बताओ कौन सा डॉग बेटर है? वो बोलता है, ऑब्वियसली पूरे स्टेट में हमारा ब्रीड वाला डॉग बेस्ट है। लोमोव बोलता है, मेरे ब्रीड का डॉग अच्छा नहीं है। चुपकोव बोलता है, वो ठीक ठाक है बट कुछ डिफेक्ट्स भी हैं उसमें। चुपकोव बोलता है, लोमोव इस मैटर को यहीं क्लोज कर दो। फिर से नटालिया और लोमोव की लड़ाई चालू और लोमोव का अब हार्ट रेट फिर इंक्रीज होता है। उसके शोल्डर में पेन हो रहा था, वो चेयर में बैठता है, फिर भी उसका बोलना चालू था। अब जब लोमोव ज़मीन पर लेटता है तो नतालिया बोलती है, लगता है ये मर गया। नतालिया रोना स्टार्ट कर देती है, बोलती है, ओ गॉड मेरे लोमोव। चुपकोव भी घबरा जाता है। चुपकोव बोलता है, मुझे जीने का कोई हक नहीं है, मुझे चाकू दो, गन दो, मुझे मारना है। उसे बहुत बुरा फील हो रहा था। लोमोव अब होश में आता है और पानी मांगता है। इतने में चुमकोव लोमोव और नतालिया के हाथ को एक साथ ले आता है और ब्लेसिंग्स देता है। लोमोव को कुछ समझ नहीं आ रहा था। नतालिया बोलती है, अरे ये बच गया, और वो सब शादी के लिए रेडी हो जाते हैं। चुबकोव दोनों को किस करता है और गले से लगा लेता है। लोमोव को लगता है कि उसकी तो चांदनी हो गई और वो खुश हो जाता है। और इतने में नतालिया डॉग वाला मैटर ओपन कर देती है। चुपकोव अब दोनों के हाथ में शैम्पेन की बोतल देता है और बोलता है, इट्स टाइम टू पार्टी। और इसी के साथ ये नाटक समाप्त होता है।
आज के स्टोरी का टाइटल है the making of a scientist. ये स्टोरी एक ग्रेट साइंटिस्ट रिचर्ड इब्राइट पर बेस्ड है। रिचर्ड इब्राइट आज पूरे वर्ल्ड के लीडिंग साइंटिस्ट को कम्पीट करते हैं, सबसे ग्रेट साइंटिस्ट माने जाते हैं। इन्होंने अपना सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन बायोकेमिस्ट्री और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में दिया है। वो बचपन से साइंस को स्टडी करने में इंटरेस्ट रखते थे। उन्होंने अपनी पहली सबसे बड़ी खोज तब की जब वे 22 इयर्स के थे। उस वक्त उन्होंने लिविंग सेल्स को डिस्कवर किया और ये बताया कि ह्यूमन बॉडी में लिविंग सेल्स क्या है और कैसे काम करते हैं। मुझे लगता है कि आपने इनका नाम नाइन्थ की बायोलॉजी बुक में भी सुना होगा। ये जो डिस्कवरी थी उसने साइंस को हिला कर रख दिया। ये आज तक की सबसे बड़ी डिस्कवरी मानी जाती है। इस थ्योरी को उन्होंने अपने कॉलेज रूममेट्स के साथ मिलकर किया था। इस journal proceedings of National Academy of Science में पब्लिश भी करवाया गया। उनके लिए आज तक की सबसे बड़ी अचीवमेंट थी। अब भाई उन्होंने इतनी बड़ी डिस्कवरी की थी तो ये सब आसानी से हो जाए ये तो इम्पॉसिबल है। इसके पीछे एक बहुत बड़ी जर्नी थी और ये जर्नी और ये जर्नी बेसिकली बटरफ्लाई से स्टार्ट होती है। इब्राइट अपने पेरेंट्स के एक अकेले सन थे, उनका और कोई भाई बहन नहीं था। इब्राइट जहाँ पहले रहते थे वहाँ उनका कोई फ्रेंड या कंपेनियन नहीं था। वो बहुत अकेले से थे। उनको स्पोर्ट्स बिल्कुल पसंद नहीं था। उनको सबसे ज़्यादा एक चीज़ अच्छा लगता था और वो ये है कि किसी भी चीज़ को कलेक्ट करके संभाल कर रखना। उनको बटरफ्लाइज बहुत पसंद थी तो उन्होंने उनको कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। जब वो किंडरगार्टन में थे तब से ही वो ये काम कर रहे थे। वो साथ साथ रॉक, फॉसिल फ्यूल्स और कॉइन्स को भी कलेक्ट करते थे। वे अक्सर रात में टेलीस्कोप से तारों को देखते थे। वो स्टार्स को देखकर उनकी पोजीशंस को नोट करते थे।
जब ईब्राइट की मदर को उसकी इस क्यूरियोसिटी के बारे में पता चला, तब उन्होंने उसे इनकरेज करना स्टार्ट कर दिया। वो उसको ट्रिप्स पर ले जाती थी, खासकर एजुकेशनल ट्रिप्स पर। वो उनको सब तरह के साइंटिफिक इक्विपमेंट्स भी प्रोवाइड करती थी, उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती थी। उनकी मदर ने कभी भी ऐसा फील नहीं होने दिया कि उनका कोई कंपेनियन नहीं है। वो हमेशा एज अ फ्रेंड उसके साथ रहती थी। जब ईब्राइट स्कूल जाने लगे तो उनकी मदर का सपोर्ट और बढ़ गया। उनके फादर की डेथ हो जाने के बाद उनकी मदर लाइफ टाइम के लिए उनके कंपेनियन बन गई। अगर ईब्राइट कभी बोर फील करते थे तो उनकी मदर उन्हें कोई ना कोई लर्निंग टास्क दे देती थी, जिससे वो बिजी हो जाते थे और उनको बोर भी फील नहीं होता था और साथ साथ नॉलेज भी मिलती थी। ईब्राइट के पास साइंस कवर अप करने की क्षमता और जोश दोनों ही था। सेकेंड क्लास में वो जब सेकेंड क्लास में थे तब उन्होंने 25 स्पीसीज जो उनके होम टाउन में पाई जाती थी उसको कलेक्ट कर लिया था। एक बार उनकी मदर ने उनके लिए एक ऐसी बुक लाई जिस बुक ने उनके लिए साइंस का दरवाजे खोल दिए और उस बुक का नाम था ट्रैवल ऑफ मोनार्क टेंथ। इस बुक में बेसिकली ये बताया गया था कि कैसे मोनार्क बटरफ्लाई सेंट्रल अमेरिका की ओर माइग्रेट करते हैं। इस बुक में इब्राइट को अपने ओर अट्रैक्ट कर लिया। इस बुक के एंड में एक इनविटेशन कार्ड भी था। उस कार्ड में ये लिखा था कि अगर कोई चाहे तो वो बटरफ्लाइज माइग्रेशन की स्टडीज़ में हमारे हेल्प कर सकता है। रीडर्स को बस इतना करना था कि अगर किसी को टैग लगे हुए बटरफ्लाइज दिखे या मिले तो वो उस टैग्ड बटरफ्लाइज को डॉक्टर उर्कुहार्ट पास भेज दे। मैं बता देता हूँ, डॉक्टर उर्कुहार्ट टोरंटो यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे और साथ साथ बटरफ्लाइज माइग्रेशन पर रिसर्च कर रहे थे। अभी ब्राइट ने भी इस प्रोजेक्ट में काफ़ी इंटरेस्ट लिया। उन्होंने मोनार्क बटरफ्लाइज को टैग करना स्टार्ट कर दिया। बटरफ्लाइज का सीजन समर के लास्ट सिक्स वीक्स में स्टार्ट होता था। इब्राइट ये जानते थे कि अगर वो एक एक करके बटरफ्लाइज को कैच करेंगे तो शायद बहुत टाइम लग जाए। उसने अपने बेसमेंट में बटरफ्लाइज को कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। उसने एक फीमेल बटरफ्लाई पकड़ी जो एग देती थी। उसके एग से और बटरफ्लाई पैदा होते थे और वो सब कुछ कलेक्ट करके रखते थे। ये रेस बटरफ्लाइज कुछ इस टाइप की थी कि पहले उस एग से कैटरपिलर आया, फिर प्यूपा और लास्ट में एक एडल्ट बटरफ्लाई। अब जैसे ही बटरफ्लाइज बड़े हो जाते थे तो उन्होंने उनको टैग करके छोड़ना स्टार्ट कर दिया। बट अब धीरे धीरे करके उनका इंटरेस्ट इस प्रोजेक्ट से हट रहा था। असल में वो टैग बटरफ्लाइज को भेज तो रहे थे बट उसका कोई अच्छा फीडबैक नहीं मिल रहा था। इतने सारी बटरफ्लाई में से सिर्फ दो को ही कैप्चर किया गया और बाकी को रिकैप्चर नहीं किया गया। वो जो दो बटरफ्लाई स्पीसीज को कैप्चर किया गया था वो भी उसको लोकेलिटी में मिल गई थी 75 मील्स के अराउंड, और अब वो सेवेंथ ग्रेड में पहुंच गए थे।
अब वो दूसरे साइंस के एक्सपेरिमेंट्स में बिजी हो गए। उन्होंने अब साइंस काउंटी फेयर में एडमिशन लिया। उन्होंने उस कंट्री फेयर में as a test frog tissues को स्लाइड में रिप्रेजेंट किया, बट उसको कोई प्राइज़ नहीं मिला। अब उसको एक बात समझ आ गई, इतने से कुछ नहीं होगा, कुछ बड़ा करना होगा और कुछ रियल करना होगा। अब उन्होंने सोचा कि मेरे को इंसेक्ट्स में बहुत इंटरेस्ट है, मैं इस प्रोजेक्ट पे वर्क करूँगा। उन्होंने पहले भी इंसेक्ट्स में ये सब काम किया हुआ था। उन्होंने अपने आइडियाज़ को डॉक्टर उर्कुहर्ट के साथ शेयर कर दिया। उन्हें कई सारे सजेशंस और आइडियाज़ दिए। इन आइडियाज़ को पूरा करने में उनकी स्कूल लाइफ बीत गई और स्कूल लाइफ में उन्होंने इन एक्सपेरिमेंट्स की वजह से कई सारे प्राइजेस जीते। काउंटी फेयर्स और इंटरनेशनल लेवल दोनों में वे अच्छा आ गए थे। उन्हें अपने उन्होंने अपने एट्थ ग्रेड साइंस एक्सपेरिमेंट उस वायरल डिजीज़ को शो किया जिसकी वजह से सारे मोनार्क बटरफ्लाइज की डेथ होती है। उसको ये लग रहा था कि ये जो डिजीज़ है ये किसी बीटल की वजह से आई होगी। तब उसने बीटल्स के प्रेजेंस में कैटरपिलर को एक्सपेरिमेंट किया। उनको कोई रियल एक्सपेरिमेंट तो नहीं मिला, बट साइंस काउंटी फेयर में इसको शो करने से उसको एक प्राइज़ मिल गया। अगले साल उन्होंने एक नए प्रोजेक्ट पे वर्क करना स्टार्ट किया और वो वर्क था कि कैसे वाइसरॉय बटरफ्लाइज मोनार्क बटरफ्लाइज को कॉपी करती थी। एक्चुअली में बर्ड्स को मोनार्क बटरफ्लाइज बिल्कुल पसंद नहीं थी, तो उनके पास वाइसरॉय बटरफ्लाइज को खाने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचता था। ऐसे में वाइसरॉय बटरफ्लाइज अपने आप को बचाने के लिए मोनार्क बटरफ्लाइज को कॉपी कर लेती थी। ये जो प्रोजेक्ट ईब्राइट ने सबमिट किया उस वजह से उसको जूलॉजी डिवीजन में फर्स्ट और काउंटी साइंस फेयर में थर्ड प्राइज मिला। अपने हाई स्कूल के सेकेंड ईयर में ईब्राइट और रिसर्च कर रहे थे और एक अननोन इंसेक्ट हार्मोन को डिस्कवर करने की कोशिश की। इस वजह से वो आगे लाइफ ऑफ सेल्स की डिस्कवर थ्योरी के पास पहुंच गए। इस प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग वो एक सिंपल सा आंसर जानना चाहते थे। मोनार्क प्यूपा के ऊपर जो ट्वेल्व गोल्ड स्पॉट्स है उसका कुछ तो रीज़न होगा। उन्हें जानना था कि वो रीज़न क्या है। इसके रीजंस को पहचानने के लिए ईब्राइट और एक स्टूडेंट ने एक डिवाइस इन्वेंट किया जिससे ये पता चल रहा था कि वो स्पॉट्स एक्चुअली में किसी हार्मोन की वजह से प्रोड्यूस होते हैं। ये जो हार्मोन था वो मोनार्क प्यूपा की फुल डेवलपमेंट के लिए काफ़ी यूजफुल होता है। इस प्रोजेक्ट को काउंटी साइंस फेयर में शो करने से उन्हें फर्स्ट प्राइज मिला और इसके साथ साथ उन्हें international science of engineering fair में एंट्री मिल गई। जूलॉजी में उन्हें थर्ड पोजीशन हासिल हुआ। अब उन्हें Walter Reed army of institute में वर्क करने का मौका मिला। उन्होंने क्योंकि मोनार्क प्यूपा की रिसर्च को जारी रखा था, इसकी वजह से जब वो प्रोजेक्ट और ज़्यादा डेवलप हो गया तो उन्हें इंटरनेशनल साइंस फेयर में फर्स्ट प्राइज मिला। उन्होंने अपने सीनियर ईयर के अंदर मोनार्क बटरफ्लाइज के विंग के अंदर से सेल्स को ग्रो करना स्टार्ट किया। अब अपने इस एक्सपेरिमेंट से उनको ये शो करना था कि बटरफ्लाई के डेवलपमेंट के वक्त जब सेल्स डिवाइड होते हैं तो वो तभी डेवलप हो पाते हैं जब उन्हें उन ट्वेल्व टाइनी गोल्ड स्पॉट्स से वो अननोन हार्मोन मिलता है। बिन हार्मोन के वे प्यूपा के सेल्स डेवलप नहीं हो सकते। इस प्रोजेक्ट ने भी जूलॉजी डिवीजन में फर्स्ट प्राइज जीता। वे इतने फेमस हो चुके थे कि अब उनको बस उस लेबोरेटरी ऑफ एग्रीकल्चर और आर्ट लेबोरेटरी में भी काम करने के लिए बुलाया गया। समर वेकेशंस में वो वापस से डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर में आ गए और हार्मोन थ्योरी पे वर्क करना स्टार्ट कर दिया। इतने हार्ड वर्क के बाद फाइनली उन्होंने एक दिन हार्मोन के केमिकल स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई किया और इसके साथ साथ करीब एक या डेढ़ साल बाद वो इन हार्मोन के केमिकल स्ट्रक्चर्स की सेल्स की एक्सरे फोटोज़ देखी और फिर उनको सेल के बारे में सेल्स के एक्सरे को देखने पर नए नए आइडियाज़ आने लगे। उनको एक और आइडिया मिला और उन्हें ये पता चल गया कि कैसे सेल डीएनए की ब्लूप्रिंट को रीड करता है। इब्राइट और उनके रूममेट्स इस केमिकल स्ट्रक्चर के मॉडल्स और पिक्स को प्रॉपर रेडी किए। अब इसके बाद इब्राइट को उनकी लाइफ का एक और बड़ा अचीवमेंट मिला और वो ये था, अब उनको हार्वर्ड मेडिकल स्कूल से ग्रेजुएशन मिला और साथ साथ research student of the year का पोस्ट ग्रेजुएशन भी उन्होंने ग्रेजुएशन के बाद वापस से डिटेल्स में स्टडी की और एक्सपेरिमेंट करना चालू कर दिया। उनको ऐसा लग रहा था कि अगर हम और अच्छे से कुछ कर लेंगे तो हम लाइफ प्रोसेस को प्रॉपरली आइडेंटिफाइबल बना सकते हैं। उनको ये लग रहा था कि इससे हम कई सारे वायरसेस और बीमारियों का सोल्यूशन इजीली निकाल पाएंगे। अब इस चैप्टर में उनके कुछ और इंटरेस्ट के बारे में बताया गया है। इस चैप्टर में ये बताया गया है कि उनको दूसरों से डिबेट करने में बड़ा मज़ा आता है और एक अच्छे फोटोग्राफर भी है। वो पब्लिक इश्यूज़ में भी पार्टिसिपेट करते हैं। इब्राइट के जो एसएसटी के टीचर थे वो उसको और नए नए आइडियाज़ देते थे और उनका इस चैप्टर में यही कहना है कि इब्राइट को न्यू एक्सपेरिमेंट्स का आइडियाज़ भी उनके एसएसटी टीचर से ही मिलता है। उनके एसएसटी उनके एसएसटी टीचर ये बताते हैं कि इब्राइट को नई नई खोज करना बहुत पसंद है। वो हर चीज़ में अपना बेस्ट देना चाहते हैं, अपने आप को प्रॉपर वे में दूसरों से कम्पीट करना चाहते हैं, वो अपने आप को बेस्ट प्रूव करना चाहते हैं। एट लास्ट राइटर ये बोलते हैं कि इब्राइट में वो सब क्वालिटीज़ है जो किसी भी पर्सन को एक ग्रेट साइंटिस्ट बनाती है।
चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब अपने नेक्स्ट स्टोरी की ओर, जो
इसके स्टोरी का टाइटल है The Necklace. इस चैप्टर में बेसिकली तीन कैरेक्टर्स दिए हुए हैं। पहले का नाम है मटिल्डा नॉइजल, दूसरे है नॉइजल के हस्बैंड और तीसरे मटिल्डा नॉइजल की best friend Jenny Forrester. Matilda Noisel एक बहुत अट्रैक्टिव लेडी थी, वो बहुत ब्यूटीफुल भी थी, परंतु उसका बैड लक इतना ज़्यादा बैड था जिसकी वजह से वो एक क्लर्क की फैमिली में पैदा हुई थी। उसके पास देने के लिए कोई भी डाउरी नहीं थी और नहीं कोई उम्मीद जिससे वो फेमस हो सके। बाई चांस कोई रिच पीपल उसे मैरिज कर ले। उसने एजुकेशन बोर्ड में एक दफ्तर में क्लर्क मिस्टर नॉइजल से शादी कर ली। मटिल्डा हमेशा ब्यूटीफुल थिंग्स के बारे में सोचती थी और उनके ही सपने देखती थी। उसके पास ना तो कोई अच्छी ड्रेस थी ना ही कोई अच्छी ज्वेलरी जिसे वो शो ऑफ कर सके, परंतु वो हमेशा उदास रहती थी और इसी वजह से कष्ट उठाती थी।
उसे उस घर की दीवारों को देखकर बहुत चिढ़ाता था। यहाँ तक कि जब वो और उसके हस्बैंड खाने की टेबल में बैठते तब भी वो हमेशा नए नए प्लेट्स और यूटेंसिल्स के बारे में सोचती थी। एक बार मटिल्डा के हस्बैंड ने उसे एक इनविटेशन कार्ड ला के दिया। ये इनविटेशन उनको किसी मिनिस्टर ने दिया था। मिनिस्टर ने अपने डांस पार्टी में सिर्फ कुछ लोगों को ही बुलाया था। उसके हस्बैंड बहुत खुश हो रहे थे कि वो किसी मिनिस्टर की पार्टी में जा रहे हैं। जैसे उसने ये इनविटेशन मटिल्डा को दिया, मटिल्डा खुश होने के बजाय दुखी थी, क्योंकि उसके पास ना तो अच्छी ज्वेलरी और ना तो अच्छे ड्रेस थे इस बड़ी सी पार्टी के लिए। फिर उसके हस्बैंड ने उन्हें सजेस्ट किया कि वो इस पार्टी के लिए एक नई ड्रेस खरीद सकती है। उसके हस्बैंड ने 400 फ्रैंक्स अपनी गन खरीदने के लिए बचाए थे। उसने उन्हें ऑफिसर्स पार्टी में ज्वाइन होने के लिए बचाए थे। उसके हस्बैंड ने उसे बताया कि उन पैसों से वो एक अच्छी ड्रेस खरीद सकती है। मटिल्डा ने एक नई ड्रेस तो खरीद ली, पर फिर भी वो बहुत उदास थी। उसने अपने हस्बैंड को बताया कि उसके पास कोई अच्छी ज्वेलरी नहीं है। उसके हस्बैंड ने उसे फिर सजेस्ट किया कि वो एक नेचुरल फ्लावर से बने नेकलेस पहन ले, पर मटिल्डा को ये सजेशन अच्छा नहीं लगा। फिर उसके हस्बैंड ने उसे बोला कि वो उसकी बेस्ट फ्रेंड से कुछ ज्वेलरीज बोरो कर ले, और उसने अब उसकी फ्रेंड के यहाँ जाकर उसका एक नेकलेस उधार ले लिया। नाच पार्टी का दिन आ गया। मैडम को लग रहा था कि उससे सफल इस वर्ल्ड में और कोई नहीं है, क्योंकि उस दिन वो सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही थी। सभी लोग उसकी तारीफ़ कर रहे थे। वो बहुत खुश हो रही थी और वो खुशी की वजह से नाच रही थी। सब लोग उसका नाम पूछ रहे थे। वो इतनी खुश थी कि नाचते नाचते सुबह के चार बज गए। मटिल्डा के हस्बैंड ने उसके कंधों के चारों तरफ एक नॉर्मल क्लोथ को डाल दिया था। मटिल्डा बहुत जल्दी जल्दी चल रही थी। वह नहीं चाह रही थी कि बाकी लोग उसको उस ड्रेस में देखें। ये जो भी लेडीज़ थी बहुत रिच थे। वे लोग घर पहुंचे तब मटिल्डा का मन लग रहा था कि वो एक बार फिर अपने आप को मिरर में देखे। वो अपनी शान में अंतिम नज़ारा देखना चाहती थी। जैसे ही उसने अपने कंधे से वो कपड़ा हटाया, वो शॉक हो गई, क्योंकि उसके गर्दन में उसकी फ्रेंड का वो नेकलेस नहीं था। मिस्टर लॉइजल, जिन्होंने अपने आधे क्लोथ्स रिमूव कर दिए थे, वो मटिल्डा से पूछते हैं, क्या हुआ मटिल्डा? और मटिल्डा जब उसकी ओर देखती है, वो एकदम हड़बड़ा रही थी और कह रही थी, था वो मेरे पास ही था, अभी तो था, मिसेस फॉरेस्टर का नेकलेस मेरे पास ही था, पर अब नहीं है। उसका हस्बैंड बहुत घबरा गया था, क्या ऐसा कैसे हो गया, ऐसा नहीं हो सकता। दोनों को बहुत बड़ा शौक लगा। मटिल्डा ने एक बार फिर से अपनी ड्रेस को अच्छे से चेक किया, पर वो उसे नहीं मिला। फिर उसके हस्बैंड ने उसे पूछा कि जब हम मिनिस्टर के घर से बाहर आ रहे थे तब क्या नेकलेस उसके पास था? मटिल्डा ने जवाब दिया, हाँ, शायद मुझे फील तो हो रहा था। उसके हस्बैंड ने उसे बोला कि अगर ये रास्ते में कहीं गिरा होता तो उसकी आवाज़ आती। वो बोलता है, शायद ये हार उस बग्घी में ही रह गया होगा जिसमें हम लोग आए थे। मटिल्डा अपने हस्बैंड से पूछती है, क्या तुम्हें बग्घी का नंबर याद है? उसके हस्बैंड ने बोला, नहीं। उसने फिर से अपने क्लोथ्स पहन लिए और जिस रोड से आए थे उस रोड में वापस चेक करने के लिए चले गए। उसने पुलिस स्टेशन और बहुत सारे जगह सर्च किया और साथ ही साथ उसने न्यूज़पेपर में भी एक एडवर्टाइजमेंट दिया था। उन्होंने उस नेकलेस को बहुत सर्च किया पर वो उन्हें नहीं मिला। नॉइजल ने अपनी पत्नी से कहा, हमें बदले में उसे दूसरा नेकलेस लौटाना पड़ेगा। ये लोग बहुत सारे ज्वेलर्स के पास गए। फाइनली एक ज्वेलरी शॉप में उन्हें एक डायमंड का नेकलेस मिल गया जो पुराने वाले हार से बिल्कुल सेम दिख रहा था। उस ज्वेलरी शॉप वाले ने उनसे थर्टी सिक्स थाउजेंड फ्रैंक्स मांगे, पर मिस्टर लॉइजल के पास सिर्फ एटीन थाउजेंड फ्रैंक्स ही थे। ये पैसे भी उसके फादर ने उनकी मृत्यु के बाद छोड़ गए थे। बाकी पैसों को चुकाने के लिए उसने बहुत सारा लोन लिया जिसका इंटरेस्ट रेट भी बहुत था। नए नेकलेस को लेने के बाद मटिल्डा उसे अपने फ्रेंड के पास ले गई। मिसेस फॉरेस्टर ने उस बॉक्स को ओपन करके भी नहीं देखा और मटिल्डा से सिर्फ ये बोला कि उसे नेकलेस थोड़ा जल्दी लौटा देना चाहिए था। आगे के दस साल मटिल्डा के बहुत बुरे तरीके से गुजरे क्योंकि उनको उस लोन को तो पे करना ही था। उन्होंने डिसाइड कर लिया कि वो उसे डेफिनेटली पे करेंगे। उन्होंने अपने मेड को काम से हटा दिया, अपने घर को भी चेंज कर दिया। उन्होंने अपने कुछ रूम्स रेंट के लिए दे दिए। उसने अब सारा काम अच्छे से सीख लिया। वे अब सब काम अपने हाथों से ही करती थी। वो जितना पैसा बचा सकती थी वो उतना पैसा बचा रही थी। उसके हस्बैंड ने भी अपना वर्किंग टाइम इंक्रीज़ कर दिया। उसने ओवर टाइम काम करना स्टार्ट कर दिया था जिससे कि उसका इनकम बढ़ जाए। दस साल बाद उन्होंने अपना सारा लोन पे कर दिया, पर इतने वक्त के बाद उसकी खूबसूरती बहुत कम हो गई। अब वो सिर्फ और सिर्फ एक ओल्ड लेडी के फॉर्म में दिखाई दे रही थी। वो एक बहुत हार्ड वर्किंग वुमेन बन गई थी। एक दिन घर का सारा काम करने के बाद सैर पर निकली। रास्ते में उसे एक लेडी मिलती है जो अपने बच्चों के साथ चल रही थी। ये लेडी कोई और नहीं बल्कि उसकी फ्रेंड मैडम फॉरेस्टर ही थी। उसकी फ्रेंड अब भी बहुत ब्यूटीफुल दिख रही थी और मटिल्डा इमोशनल हो गई। उसने सोचा क्या वो अपनी फ्रेंड को सच बता देगी, क्योंकि अब बहुत समय हो गया था और अब उसका सारा लोन भी पे हो गया था। तो उसने सोचा कि अब वो उससे सच बता ही देगी। मटिल्डा अपनी फ्रेंड के पास गई, पर उनकी फ्रेंड ने उन्हें नहीं पहचाना क्योंकि अब वो बहुत चेंज हो गई थी। मटिल्डा अब उनसे पूछती है कि क्या आप मुझे जानते हैं?
चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अब अपने नेक्स्ट स्टोरी की ओर, जो।
उनकी फ्रेंड ने कहा जी नहीं। फिर वो फिर वो बताती है कि मैं मटिल्डा लॉयसल हूँ। जैसे ही उसने बताया मैडम फॉरेस्टर शॉक हो गई। वो बोलती है ओ गॉड, मेरी प्यारी मटिल्डा, ये क्या हो गया, ये तुम्हें क्या हो गया है? तब मटिल्डा बताती है कि हाँ, अब मेरी सिचुएशन बहुत बैड हो गई है। वो कहती है जिस दिन हम लास्ट मिले थे उस दिन से अब तक मैंने बहुत सारी चीज़ें फेस की है। मटिल्डा उसे अपने दुख भरी कहानी सुनाती है और बताती है कि मैंने आपका नेकलेस लौटाने के लिए अपना सब कुछ दाव पे लगा दिया। ये सुनने के बाद उसकी फ्रेंड बोलती है ओ मेरी मटिल्डा, मेरे डायमंड के नेकलेस तो नकली थे, वो मुश्किल से 500 फ्रैंक्स के थे।
चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब अपने नेक्स्ट स्टोरी की ओर, जो कि है Hack Driver. तो इस स्टोरी के राइटर का नाम है सिंक्लेयर लुइस। ये चैप्टर की शुरुआत होती है नरेटर से। इस चैप्टर के अकॉर्डिंग नरेटर ने अभी-अभी अपने लॉ की ग्रेजुएशन कंप्लीट करके जूनियर फर्म में एक क्लर्क का काम स्टार्ट किया है। उसका मेन वर्क कोर्ट के ऑर्डर को उन लोगों तक पहुंचाना है जिसका कोई कोर्ट अफेयर चल रहा है या जिसकी कोर्ट में विटनेस के फॉर्म में नीड है। नरेटर ऐसे बहुत से जगह जाया करता था जहां उसे बहुत से लोगों को समन देना पड़ता था। इस वजह से कभी-कभार वो बेचारा पिट भी जाता था। एक बार उसे न्यू मुल्यन नाम के एक शहर में समन देने जाना था। वो उसके शहर से 40 मील के दूरी पर था। वहाँ उसे ओलिवर लटकिंस नाम के एक बंदे को खोजना था जिसकी कोर्ट में एज अ विटनेस ज़रूरत थी। उसे पहले ही लेटर भेजा जा चुका था, पर उसने सब इग्नोर कर दिया था। जब वो न्यू मिलियन शहर जाने के लिए निकल रहा था तो उसे लग रहा था कि वहाँ सारी चीज़ें साफ़ सुथरी होंगी, वो शहर अच्छा होगा। बट वहाँ पहुँचने के बाद उसके सारे एक्सपेक्टेशंस पानी में डूब गए। वहाँ सब कुछ एकदम बेकार सा था, हर जगह कीचड़ फैला हुआ था और शॉप्स भी एकदम अजीब टाइप के थे। उसे स्टेशन पर एक आदमी दिखाई देता है। वो उसे एक अच्छा खुश आदमी लग रहा था। वो उसके पास जाता है और कहता है वो इस शहर में ओलिवर लटकिंस नाम के एक लड़के को खोजने के लिए आया है। तो जो वो आदमी था वो कहता है उसे मैंने अभी कुछ एक घंटे पहले देखा था, पर I think वो अब कहीं घूम रहा होगा क्योंकि वो हमेशा कहीं ना कहीं घूमते ही रहता है। वो कहता है उसे खोजना इतना आसान नहीं है, तुम्हें नहीं मिलेगा। उसने नरेटर से कहा वो शायद फ्रिट्स शॉप में मिलेगा क्योंकि उसे पोकर खेलना पसंद है। उसने नरेटर से पूछा क्या तुम जल्दी लटकिंस को खोजना चाहते हो? हाँ, हमें दोपहर की ट्रेन से वापस आना है, ऐसा कह के नरेटर ने बोला। उसके बाद वो आदमी ऐसा कहता है चलो मैं तुम्हारी हेल्प कर देता हूँ, मेरे पास घोड़ा गाड़ी है यानी Hack Driver है, इससे तुम्हें शायद थोड़ी आसानी होगी। वो इसके बाद कहता है कि मैं दो डॉलर पर आवर के हिसाब से लूँगा। उसके बाद नरेटर कहता है ओके डील डन। इसके बाद जब नरेटर उस Hack Driver में बैठता है तो वो वहाँ के विलेजर्स के हेल्पफुल नेचर के बारे में सोचता है। जब वो दोनों के बीच में बातें चल रही थी तो Hack Driver नरेटर से पूछता है क्या आप लटकिन से पैसा लेने के लिए आए हैं? अगर हाँ तो आप अपने पैसे भूल जाओ क्योंकि लटकिंस कभी किसी के पैसे नहीं लौटाता। वो कहता है उसे भी लटकिंस से पैसे लेने हैं। ड्राइवर नरेटर को कहता है वो लटकिंस के सामने पहले ना जाए क्योंकि उसको देख लटकिंस वहाँ से भाग जाएगा। ये देख के नरेटर ये फील करता है कि Hack Driver का नेचर काफ़ी सपोर्टिंग और हेल्पिंग है, वो उसको सपोर्ट कर रहा है। बात करते वक्त नरेटर उस Hack Driver को कहता है मुझे लटकिंस एज अ विटनेस कोर्ट में चाहिए, इसलिए मैं उसे खोज रहा हूँ। इतने में Hack Driver अपना इंट्रो देते हुए कहता है ठीक है, मेरा नाम है बिल मैग्नेसन। वो बोलता है, मैं तुम्हें बता दे रहा हूँ, ये लटकिन्स काफ़ी शार्प माइंडेड आदमी है, काफ़ी चालू दिमाग का बंदा है, वो सबको ठगता है। फ्रिट्ज शॉप पर नरेटर बाहर वेट कर रहा था और ड्राइवर उस वक्त अंदर पूछताछ करने गया हुआ था। इसके बाद वहाँ फ्रिट्ज कहता है, वो तो अभी थोड़ी देर पहले गस्टफ शॉप में शेविंग के लिए गया होगा। इसके बाद वो लोग गस्टफ की शॉप में जाते हैं। जैसे ही वो लोग वहाँ पहुँचे और उन्होंने लटकिन्स के बारे में पूछा तो वो लोग को काफ़ी गुस्सा आ गया। वहाँ गस्टफ कहता है, नाम मत लो उस इंसान का, मेरे सामने उसने अभी तक मेरे पैंतीस डॉलर नहीं चुकाए हैं। लेकिन इतने में वहाँ के कस्टमर ने उचक के कहा, मैंने अभी अभी उसे उधर होटल साइड जाते देखा है। Hack Driver नरेटर से कहता है, लगता है वो यहाँ नहीं आया होगा, पैसा चुकाने के डर से हमें कहीं और चल के खोजना चाहिए। इसके बाद वो लोग ग्रे की बार्बर शॉप में जाके लटकिन्स को खोजते हैं। वहाँ उन्हें पता चला कि वो अभी जस्ट पाँच मिनट पहले ही वहाँ से निकला है। वो लोग कोर्ट रूम्स और बेटिंग शॉप्स इधर उधर जाके लटकिन्स को सर्च करते हैं। उन्हें अफसोस को कहीं नहीं मिला। इतने में दोपहर के एक बज रहे थे और उन्हें भूख भी लग रही थी, तो उन्होंने लंच करने का सोचा। इतने में Hack Driver कहता है कि यहाँ के होटल और रेस्टोरेंट्स अच्छे नहीं है। Hack Driver कहता है, हम मेरे वाइफ के पास चलते हैं, वो खाना अच्छा बना लेती है। वो कहता है उन्हें हाफ डॉलर में अच्छा खाना मिल जाएगा। इसके बाद वो Hack Driver कहता है कि उन्हें वेड्स हिल में जाके लंच करना चाहिए, वहाँ से सीन काफ़ी अच्छा दिखाई देगा। इतने में नरेटर को एक बात समझ आई, वो हेल्पफुल नेचर का नहीं था, बस वो पैसे कमाना चाहता था। वो सोचता है कि लॉ फर्म मेरा सारा खर्चा उठा लेगी और ये सोचकर वो Hack Driver के साथ मजे करने लगता है। उन्हें वेड्स हिल का नज़ारा काफ़ी अच्छा लगा। आगे उस वक्त वो Hack Driver उस विलेज एरिया के बारे में नरेटर को बताता है कि यहाँ के लड़के काफ़ी फैशन शो करते हैं। यह सब जानकर नरेटर को लगने लगा, चलो कम से कम Hack Driver को उसके खुद के विलेज के बारे में नॉलेज तो है। नरेटर को वो जगह पसंद आने लगी थी। Hack Driver कहता है उसने इससे पहले कई सारे जॉब्स कर रखे हैं जिसके वजह से उसे काफ़ी नॉलेज गेन हुआ है और वो सिंप्लिसिटी और चेयरफुल पर्सन बन गया है। वो बस ये बताना चाह रहा था कि हाँ, अब हम लटकिन्स को खोज लेंगे और वो हमें मिल जाएगा। इसके बाद उन्होंने लटकिन्स के फ्रेंड से पूछताछ की तो उसके फ्रेंड्स कहते हैं वो तो अपनी मम्मी के घर भाग चुका है। यह सुनकर बिल यानी Hack Driver कहता है लगता है उसे हमारे बारे में पता चल गया इसलिए वो भाग गया। बिल कहता है लटकिन्स की मदर से वो बात करेगा और सच निकलवाएगा। जब वो लोग लटकिन्स के यहाँ पहुँचे तो उन्होंने उसकी मदर को कहा, Lutkins as a witness court में बुलाया गया है, कहाँ है वो? यह आदमी उसे ले जाने आया है। वो ये भी कहता है इस आदमी के पास उसे ले जाने का लीगल राइट है। ये देख के नरेटर को भी एक मोमेंट के लिए ऐसा फील हुआ कि उसकी कोई रिस्पेक्ट कर रहा है। इतने में लटकिन्स की मदर अंदर से गरम प्रेस लेके आती है एंड कहती है भाग जाओ वरना मैं तुम्हें जला डालूंगी। ये देख के वो लोग वहां से भाग गए। अभी वो लोग लटकिन्स नहीं खोज पाए थे तो नरेटर ने सोचा कि अब उसे वापस चले जाना चाहिए क्योंकि उसके ट्रेन अब छूटने वाली थी। वो लोग स्टेशन पहुंच गए।
नरेटर आगे कहता है, मुझे यहाँ के विलेजेस और Hack Driver से मिलके काफ़ी अच्छा लगा। वो उस जगह से अटैच हो चुका था, वो वहीं न्यू मिलियन में रहना चाहता था। लटकिंस नहीं मिला तो ऑफिस वाले काफ़ी परेशान से हो रहे थे क्योंकि उन्हें लटकिंस की सख्त ज़रूरत थी। नरेटर सोचता है, लगता है मेरे करियर स्टार्ट होने से पहले ख़त्म होने वाला है, क्योंकि उसके बॉस के चेहरे में काफ़ी गुस्सा नज़र आ रहा था। उसने फिर से लटकिंस को लाने के लिए भेजा, बस इस बार उसके साथ वो आदमी जो लटकिंस को जानता था उसको भी भेजा गया।
चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब अपने नेक्स्ट स्टोरी की ओर, जो
जैसे वो लोग न्यू मिलियन इस पर पहुंचे तो वहां उन्होंने बिल और उसकी मदर को देखा और नरेटर एक सीन देख के शौक रह गए, क्योंकि जो बिल और लटकिंस की मदर थी वो लोग एक साथ हंसी मजाक कर रहे थे। इतने में वो अपने साथ आए आदमी को कहता है, ये आदमी बिल है और एक अच्छा आदमी है, पर उसके साथ वाला आदमी उसे बताता है, यार यही तो लटकिंस है। इसके बाद वो नरेटर काफ़ी शौक सा हो गया क्योंकि उसे नहीं पता था ऐसा कुछ भी हो सकता है, क्योंकि वो जिसके साथ पूरा दिन न्यू मिलियन घूम रहा था वही लटकिंस था।
तो इस चैप्टर का Explaination ख़त्म होता है इधर ही।
स्टोरी का टाइटल है bholi, जिसके राइटर का नाम है के अब्बास। ये चैप्टर स्टार्ट होता है एक गर्ल से जिसका नाम था सुलेखा। उसके पिता का नाम था रामलाल, वो गांव का जमींदार था। सुलेखा उसकी चौथी बेटी थी। गांव में सब लोग उसे bholi के नाम से बुलाते थे। ऐसा इसलिए बोलते थे क्योंकि वो मेंटली वीक थी और किसी भी बात को समझने में थोड़ा टाइम लगाती थी। सुलेखा जब टेन मंथ्स की थी तो वो खाट यानी चारपाई से गिर गई और अनफॉर्चुनेटली उसके ब्रेन के एक पार्ट डैमेज हो गया। bholi बचपन में बहुत क्यूट थी, बट जब वो दो साल की थी तब उसे स्मॉल पॉक्स हो गया। उसके बॉडी पर स्पॉट्स रह गए थे, उसके आंखें बच गई। पाँच साल की एज में उसने बोलना स्टार्ट किया और वह हकला के बोलती थी। उसे बार बार हकला कर बोलना अच्छा नहीं लगता था, इसलिए उसने डिसाइड किया कि वो जब बोलेगी ही नहीं। रामलाल के टोटल सात चिल्ड्रंस थे, तीन सन चार डॉटर थे। bholi उसकी सातवीं भाई बहन में सबसे यंग थी। पूरे गांव में रामलाल ही सबसे रिच फार्मर था। उसके फैमिली की लिविंग बहुत अच्छी थी, उसके सारे बच्चे हेल्दी थे और उसने सबको सिटी एरियाज में भेज दिया था ताकि वो कुछ बड़ा कर सके। बट bholi हेल्दी नहीं थी, जो उसकी सबसे बड़ी बेटी थी। राधा उसकी ऑलरेडी मैरिज हो चुकी थी और उसकी जो दूसरी बेटी थी उसकी मैरिज फिक्स हो चुकी थी और उसकी तीसरी बेटी का नाम था चंपा। उसकी सभी बेटियां बहुत ब्यूटीफुल और हेल्दी थी। रामलाल को उनकी मैरिज की फिक्र नहीं थी, बट उसे bholi की बहुत फिक्र थी। उसका मैरिज करना बहुत डिफिकल्ट था क्योंकि वो ब्यूटीफुल और इंटेलिजेंट नहीं थी। जब वो सेवन इयर्स की थी तब ओल्डेस्ट गर्ल यानी मंगला की शादी हो चुकी थी। उस साल गांव में एक गवर्नमेंट स्कूल ओपन हुआ जिसके ओपनिंग सेरेमनी में तहसीलदार साहब खुद आए हुए थे। उन्होंने रामलाल से कहा, रामलाल इस गांव में तुम्हारी बहुत रिस्पेक्ट है, तुम यहाँ बहुत फेमस हो, तो तुम्हें अपनी डॉटर को यहाँ इस स्कूल में भेजना चाहिए। इस बात को सुन के रामलाल और उसके वाइफ डिस्कशन करने लगे तो उसकी वाइफ बोलती है कि अगर डॉटर एजुकेटेड होगी तो उसकी मैरिज करना मुश्किल पड़ेगा। रामलाल कंफ्यूज होगा क्योंकि वो तहसीलदार की बात को मना नहीं कर सकता था और उसकी वाइफ की बात में उसे दम लग रहा था। अब उसकी वाइफ बोलती है, भोली के मैरिज होना मुश्किल है, सो इट्स बेटर कि अगर हम उसे स्कूल में एजुकेट करें। तो अगले दिन रामलाल भोली के स्कूल ले जाता है और भोली बहुत नर्वस थी, उसे नहीं पता था कि स्कूल क्या होता है। उसे बस इतना याद था कि इस तरह से एक बार उसकी गांव के एक काऊ को घर से बाहर ले जाया गया था और उसके फादर को उसके बदले कुछ पैसे मिले थे। उसे लग रहा था कि इस बार भी शायद वही होगा, कोई भोली के बदले उसके फादर को पैसे दे जाएगा। भोली उसके फादर के हाथ खींचने लगी, वो स्कूल नहीं जाना चाहती थी। उसके फादर अब इरिटेट हो गए और उसे डांटने लगे। उसके फादर ने बोला वो उसे स्कूल ही ले जा रहे हैं और कहीं नहीं। अब उसकी मदर ने भोली को अच्छे से रेडी कर दिया, उसे फर्स्ट टाइम न्यू क्लोथ्स पहनने को मिले। वैसे भी ये ड्रेस चंपा के थे जो छोटे हो गए थे। इन सब चीज़ों को देखकर भोली समझ गई कि उसे सही जगह ले जाया जा रहा है। जब भोली स्कूल पहुंची तो वो लेट हो गई थी। उसके डैड ने उसके हाथ को हेड मिस्ट्रेस को दे दिया। भोली अभी भी डरी हुई थी, वो इधर उधर देख रही थी। उसने स्कूल पहली बार देखा था, वो कुछ समझ नहीं पा रही थी। उसने देखा कि सब बच्चे वहाँ कैसे पढ़ रहे हैं। भोली को कुछ समझ नहीं आ रहा था स्कूल क्या और क्यों होता है। उसे अच्छा लग रहा था क्योंकि बहुत सारे गर्ल्स उसी के एज के एक क्लास में उसके साथ स्टडी कर रहे थे। उसे उम्मीद थी कि कोई ना कोई उसे फ्रेंड ज़रूर बनाएगा। टीचर ने पढ़ाना स्टार्ट किया। भोली को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो वॉल्स पर लगे पेंटिंग्स को देखने लगी। उसे ब्राउन हॉर्स की पेंटिंग बहुत पसंद आई और ये हॉर्स उसको बिल्कुल उस हॉर्स की तरह दिखाई दे रहा था जिस पर बैठकर तहसीलदार साहब आए थे। अब उसने एक पेंटिंग पैरट की देखी। उसको देखकर उसको आम के बगानों पर जो पैरट थे उसकी याद आई। अब उसने एक काऊ की पेंटिंग देखी। इसको देखकर उसे अपने काऊ लक्ष्मी की याद आ गई। जब वो इधर उधर देख रही थी तो उसकी टीचर उसके पास आ गई और उसका नाम पुकारती है। भोली कुछ नहीं बोल पाई, वो घबरा गई थी और हकला रही थी। उसके आंख से आंसू आ गए। उसको बहुत अजीब सा फील हो रहा था। वो एक कोने में जाके हेड डाउन करके बैठ गई। सब लड़कियां उस पर हंस रही थी। भोली की टीचर ने उसे फिर से उसका नाम पूछा और उसको कंफर्ट प्रोवाइड किया। इस बार थोड़ा हकलाने के बाद वो अपना नाम बोली और उसकी मैम ने उसे शाबाशी दी। उसकी टीचर बोलती है अगर तुम डर पर काबू पाओगी तो हर एक बात अच्छे से बोल पाओगी।
bholi शौक थी कि कैसे उसने इतना कुछ बोल दिया। उसकी टीचर उसकी क्यूरियोसिटी को अंडरस्टैंड कर गई और समझ गई कि अगर वो डेली स्कूल आएगी तो उसकी मेंटालिटी ठीक हो सकती है। उसकी टीचर ने उसे पूछा क्या वो डेली स्कूल आएगी? वो धीरे से बोली हाँ। उसकी टीचर ने बोला थोड़ा ज़ोर से बोलो। अब वो थोड़ा और लाउड वॉल्यूम में बोलती है हाँ। bholi अभी भी शौक थी। अब bholi के टीचर ने उसे बुक दी जिसमें पूरे अल्फ़ाबेट्स प्लस कुछ अच्छे animals के इमेजेस दिए हुए थे। उसकी टीचर बोलती है अगले एक महीने में तुम देखना इस बुक को अपने मन से अच्छे से रीड कर पाओगी। उसकी टीचर बोलती है तुम टेंशन मत लो, मैं तुमको बहुत सारी बुक्स दूंगी जिनको पढ़ने से तुम्हें बहुत अच्छा एजुकेशन मिल जाएगा और तुम पूरे गांव में सबसे ज़्यादा एजुकेटेड बन जाओगी। bholi की टीचर बोलती है तुम अभी जाओ, कल जल्दी स्कूल आना। bholi शौक थी, उसे ऐसा फील हो रहा था जैसे गांव के सभी टेम्पल्स के बेल एक साथ बज रहे हैं। उसे बहुत अच्छा फील हो रहा था। साल बीत गए, गांव शहर में चेंज हो गया और वो प्राइमरी स्कूल हाई स्कूल में चेंज हो गया। एक बार अब रामलाल bholi के मैरिज के बारे में अपनी वाइफ से डिस्कशन करता है। वो पूछता है कि क्या उसे बिशाम्बर जी का प्रपोजल एक्सेप्ट करना चाहिए, क्या वो हमारी bholi के लिए ठीक होगा? उसकी वाइफ बोलती है ठीक है, क्यों क्यों नहीं, ज़रूर। आफ्टर ऑल बिशाम्बर जी अच्छे हैं, उनकी खुद की शॉप है, अच्छी रिस्पेक्ट है, अच्छा घर है और वो हमसे कोई डाउरी भी नहीं मांग रहे, तो ठीक है। पर रामलाल श्योर नहीं था क्योंकि बिशाम्बर bholi से कहीं बड़ा था, वो हैंडीकैप था, उसकी ऑलरेडी एक मैरिज हो चुकी थी, उसके बच्चे भी थे, तो अच्छा नहीं लगेगा। पर उसकी वाइफ बोलती है एज गैप मैटर नहीं करता। उसकी वाइफ बोलती है ऐसे भी bholi के लिए लड़का खोजना बहुत मुश्किल है और बिशाम्बर तो ऐसे भी दूसरे गांव का है, उसे थोड़ी ना bholi की मेंटालिटी और नासमझपन के बारे में पता है, तो ये रिश्ते के लिए मेरी तरफ से हाँ है। रामलाल बोलता है हमें bholi से एक बार बात करना चाहिए। उसकी वाइफ बोलती है bholi तो बुद्धू है, उसे कुछ समझ नहीं आएगा। पर वो लोग नहीं जानते थे कि bholi उनकी बातों को सुन रही थी। बिशाम्बर नाथ एक अच्छा व्यापारी बड़ा आदमी था, वो गुड्स को सेल एंड बाय करता था। अब शादी वाले दिन बिशाम्बर पूरे फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ बारात लेकर रामलाल के पास पहुंचा। सब बहुत खुश लग रहे थे। रामलाल को लग रहा था फाइनली उसकी फोर डॉटर की शादी धूमधाम से हो रही है। bholi को अच्छे से रेडी करवाया गया, उसे अग्नि के पास फेरे लेने के लिए बुलाया गया। जब बिशाम्बर नाथ bholi को माला पहना रहा था तो उसने उसका फेस देख लिया और अपने दोस्त को बोला छी देख भाई इसका फेस कितना गंदा है, पूरे फेस में सिर्फ स्पॉट्स ही स्पॉट्स है, मैं इससे शादी नहीं करने वाला। उसका दोस्त बोलता है कर लेना यार, क्या फ़र्क पड़ता है, वैसे भी तू कोई हैंडसम तो है नहीं।
तू भी तो पचास साल का है, तुझे लगता है कि ऐसी यंग गर्ल तुझे कहीं मिलेगी, चल चुपचाप शादी कर ले। अब विशाम्बर बोलता है वो bholi से तभी शादी करेगा जब उसे पाँच हजार रुपये मिलेंगे, वरना वो जा रहा है। अब जैसे तैसे करके रामलाल दो हजार रुपये ले आया और बोला अरे यार प्लीज़ मेरी बेटी से शादी कर लो। विशाम्बर बोलता है पकड़ो अपनी बेटी अपने घर में, अपने पास रखो। रामलाल को अपनी इज्जत बचानी थी, इसलिए उसने अंदर से पाँच हजार रुपये लाए और उसे दे दिया। विशाम्बर शादी के लिए रेडी हो गया। अब जब विशाम्बर bholi को माला पहना रहा था तो bholi ने उसके हाथ को रोका और माला को अग्नि में फेंक दिया। पापा आप इससे सारे पैसे वापस ले लो, मुझे इस जैसे आदमी से शादी नहीं करनी। वहाँ सब लोग शौक थे, ये क्या bholi बिना अकलाए बोल रही है। सब लोग फुसफुसा रहे थे और बोलते हैं कैसी बेशरम लड़की है, शादी के लिए ऐन मौके पर मना कर रही है। अब रामलाल भी बोलता है ऐसा मत करो, इससे हमारे पूरे गांव में बहुत बदनामी होगी। bholi बोलती है पापा आपकी और फैमिली की इज्जत बचाने के लिए ही मैं इस शादी के लिए राजी हुई थी, लेकिन मैं ऐसा लालची आदमी से शादी नहीं कर सकती। अब बारात वापस जा रही थी। विशाम्बर उसके फैमिली फ्रेंड सब चले गए। अग्नि भी बुझने लगी। अब bholi के फादर उसको बोलते हैं लेकिन bholi तुम्हारा क्या होगा, अब कोई तुमसे शादी नहीं करेगा, हम अब कैसे रहेंगे करेंगे। bholi बोलती है पापा आप चिंता मत करो, मैं हमेशा आपके पास रहूंगी, आपकी सेवा करूंगी और इस गांव के स्कूल में जाके बच्चों को अच्छी एजुकेशन दूंगी जितना मैं दे सकूंगी। उसकी मैम भी वहाँ प्रेजेंट थी। वो मैम से पूछती है मैम मैंने ठीक कहा ना? उसकी मैम bholi की ओर देख के स्माइल करती है। bholi वो bholi से बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड थी। उसकी टीचर को लगता है एक आर्टिस्ट मास्टरपीस की तरह bholi भी आज सक्सेसफुल हो गई।
आज के पोएम का टाइटल है Amanda, जिसके पोएट रॉबिन क्लेन एक फेमस ऑस्ट्रेलियन ऑथर है जो स्पेशली फिक्शन कंटेंट के लिए जानी जाती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इस पोएम में बेसिकली चार पैराग्राफ है, हम सबका एक्सप्लेनेशन वन बाय वन समझेंगे। इस दुनिया में हर चीज़ फ्रीडम चाहती है और एक बच्चा सबसे ज़्यादा फ्रीडम को ही पसंद करता है। बच्चों को एक चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं आती, उनके पेरेंट्स का उनके लिए चिंता करना, उनको ओवर प्रोटेक्ट करना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस पोएम में पोएट ने एक लड़की के बारे में बताया है जिसका जिसका नाम है Amanda, जिसके पेरेंट्स भी उसे अनवांटेड इंस्ट्रक्शन देते रहते थे और उसे अपने कंट्रोल में करना चाहते थे। उस लड़की को वो इंस्ट्रक्शंस और हर टॉक पर इंटरफेरेंस ऐसा लगता था कि वो किसी जेल में है, उसको ज़रा भी फ्रीडम महसूस नहीं होता था। वो लड़की बोलती है कि उसके भी कुछ सपने हैं, उसकी भी कोई फैंसी ड्रीम्स है जहां वो बिल्कुल फ्री रहना चाहती है। अब अपन अपने फर्स्ट पैरा की ओर बढ़ते हैं। फर्स्ट पैरा में पोएट Amanda का डिस्क्रिप्शन देते हैं, जिसमें हर बार वो अपने मिस्टेक्स और फॉल्ट्स की वजह से अपनी मदर से पॉइंट आउट की जाती है। पहले उसकी मदर उसको ये बोलती है कि Amanda अपने नेल्स को बाइट मत करो, ये गलत बात है। नेक्स्ट टाइम वो ये कहती है कि अपने शोल्डर्स को बिना झुकाए अच्छे से बैठो, बॉडी पोस्चर ठीक रखो। क्योंकि Amanda को आलसी वे में बैठने की आदत थी। जब उसकी मदर उसको डांट रही थी तब वो अपने ही इमेजिनेशन में गुम हो जाती है। वो सोचती है कि वो एक मरमेड है। वो अपनी ही इमेजिनेशन में देखती है कि वो भी समुंदर में मरमेड की तरह फ्री रहती है। वो सोचती है कि उस सी में वो अकेली है और वो ये चाहती है कि वहाँ पर कोई आ जाए। वो इमेजिन करती है कि वो स्विम करके एक ऐसे एनवायरनमेंट में जाना चाहती है जहाँ वो रिलैक्स कर सके। वे अपने लाइफ को खुद लीड करना चाहती है। अब अपन नेक्स्ट पैरा में चलते हैं। इस पैरा में उसकी मदर उसे पूछती है, Amanda तुमने अपने होमवर्क किया है कि नहीं, तुम अपने रूम को क्लीन किया है कि नहीं? और साथ ही साथ वो उसको ऑर्डर भी करती है कि तुम ही आज मेरे शूज़ को साफ करोगी। पर फिर से Amanda अपनी इमेजिनेशन में खो जाती है। इस बार वो ये इमेजिन करती है कि वो ऑर्फन है, मतलब कि अगर उसके पेरेंट्स नहीं होते तो वो फ्रीली कहीं पे भी घूम सकती है। Amanda सोचती है कि उसे धूल पर दौड़ना है, उस पर खेलना है। एक साइड उसकी मदर क्लीननेस चाहती है और दूसरी तरफ Amanda को धूल मिट्टी पसंद है। वो ये कहती है कि अपने मदर के ताने सुन सुनकर वो तंग आ गई है। वो सोचती है कि फ्रीडम बेस्ट है, पर जब भी वो अपने मदर के साथ रहती है तो वो फ्री फील नहीं करती। थर्ड पैरा में उसकी मदर उसे चॉकलेट खाने से मना करती है क्योंकि उसे उसको पिंपल हो जाता है। अब उसकी मदर उसको उनकी बातों पर ध्यान देने की वजह से भी डांटती है। अब Amanda फिर भी कहीं खो जाती है। इस बार वो ये इमेजिन करती है कि वो एक रपुंज़ल है। रपुंज़ल फेरी टेल्स की एक प्रिंसेस थी जिसके बाल बहुत बड़े थे और गोल्डन कलर के थे, जिसके जिसे एक चुड़ैल ने कैद कर लिया था, जिसके लंबे बालों की हेल्प से वो एक टावर क्लाइंब करती थी। जब भी उसके बाल विंडो के बाहर आते तब Amanda सोचती है कि टावर के अंदर मैं फ्री और एक पीसफुल एनवायरनमेंट में रह पाऊंगी। वो सोचती है कि उस टावर में किसी को आने नहीं देगी और अपने बालों को भी विंडो के बाहर जाने से रोकेगी ताकि वो फ्री रह सके। अब अपन अपने नेक्स्ट पैरा की ओर बढ़ते हैं। इस पैरा में उसकी मदर Amanda से ये कहती है कि तुम अब अपने अनवांटेड मूड को ठीक कर लो, इस अनवांटेड मूड के लिए तुम खुद ही रिस्पॉन्सिबल हो। वो ये भी कहती है अगर तुम ऐसे मूड से बात करोगी और बाहर जाओगी तो लोग समझेंगे कि Amanda की मदर उसे बहुत ज़्यादा हरास करती है। अब यहाँ अपन ये बोल सकते हैं कि Amanda को हर बार स्मॉल टॉक्स के लिए पॉइंट आउट भी किया जाता है और अगर वह इमोशनल वे में रिएक्ट करे तो उसकी माँ उसको अपने प्राइड के अगेंस्ट ले लेती है। तो गाइस ये पोएम का एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दे दिया है। I hope कि आपको एक्सप्लेनेशन समझ आ गया होगा।
के पोएम का नाम है animals, जिसके राइटर का नाम है वॉल्ट विटमैन। ये एक अमेरिकन पोएट है और ये अपनी रिवॉल्यूशनरी पोएट्री के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। ये जो पोएम है ये उनके एक work song of my self से लिया गया है। मैं आपको बता दूं कि इस पोएम में बेसिकली चार स्टैंजा है, हम एक एक करके सबको समझेंगे। फर्स्ट स्टैंजा में पोएट कहते हैं कि वो animals के वर्ल्ड में सरवाइव करना चाहते हैं। वो ये कहते हैं कि उन्हें animals वर्ल्ड ह्यूमन वर्ल्ड से काफ़ी बेहतर है। वो ये भी कहते हैं कि उन्हें animals ह्यूमन से ज़्यादा पीसफुल लगते हैं। वो ये बोलते हैं कि animals बहुत काम होते हैं, वो हमारे जैसे इमटेरियलिस्टिक थिंग्स के पीछे नहीं भागते। उन्हें animals में ये बात सबसे अच्छी लगती है। वो ये भी बोलते हैं animals जो भी अचीव करते हैं उस पर वो कोई भी घमंड नहीं दिखाते। पोएट ये बोलते हैं animals कभी भी दूसरों की लाइफ में इंटरफेयर नहीं करते, अपने में ही खुश रहते हैं। वे ये सोचते हैं कि animals कितने अच्छे होते हैं। इस वजह से पोएट बोलते हैं कि वो एक जगह खड़े होकर घंटों animals को देखना पसंद करता है। सेकेंड स्टैंजा में पोएट ये कहते हैं कि जैसे हम ह्यूमंस पर हर छोटी छोटी बात पर कंप्लेंट करते रहते हैं, वैसे animals बिल्कुल नहीं करते। पोएट ये भी बोलते हैं कि हम ह्यूमंस अपने हर दुख की शिकायत करते रहते हैं और animals ऐसा बिल्कुल भी नहीं करते। पोएट ये बोलते हैं कि हम ह्यूमंस रात भर अच्छे से सो नहीं पाते क्योंकि दिन भर में जो हमने प्रॉब्लम्स क्रिएट की रहती है उसके बारे में सोचकर हमें नींद नहीं आती, और animals रात को अच्छे से सो जाते हैं क्योंकि उन्होंने दिन भर में कोई गलत काम किया ही नहीं होता। पोएट ये बोलते हैं कि animals बहुत ट्रुथफुल होते हैं। पोएट ये भी कहते हैं कि animals अपनी तारीफ पाने के लिए अपने बाकी साथी animals को परेशान नहीं करते, और तो और animals को जो भी चीज़ मिलती है वो उसी में सेटिस्फाई फील करने लगता है। वहीं हम ह्यूमंस को कितनी भी चीज़ें दे दी जाए हम कभी सेटिस्फाइड ही नहीं होते। पोएट बोलते हैं हम ह्यूमंस अपनी लग्जरियस लाइफ को मेंटेन करने के लिए शॉर्टकट्स का यूज़ करते हैं, animals वैसा बिल्कुल भी नहीं करते। थर्ड स्टैंजा में पोएट ये कहते हैं कि animals कभी भी ह्यूमन के सामने अपने सिर झुकाकर डिवोशन नहीं करता और न ही आज तक उन्होंने अपने एंसेस्टर्स यानी कि पूर्वज के लिए ऐसा किया है। पोएट बोलता है कि हम ह्यूमन किसी एक को बहुत इंपॉर्टेंस से रिस्पेक्ट देते हैं और बाकी को इग्नोर कर देते हैं, पर ऐसा animals कभी भी नहीं करते। वो सबको इक्वल रिस्पेक्ट और इम्पोर्टेंस देता है। पोएट का ये मानना है कि हम ह्यूमंस हर बार अपने आप को अर्थ पर या तो ज़्यादा खुश और या तो बहुत दुखी पाते हैं, लेकिन animals हमेशा बहुत खुश रहते हैं। पोएट बोलते हैं कि हम ह्यूमन सिर्फ ऐसा शो करते हैं कि हमारे और उनके बीच रिलेशन बहुत अच्छा है, बट ऐसा कुछ भी नहीं होता और animals का रिलेशनशिप हर किसी के साथ बहुत स्ट्रांग रहता है। पोएट ये बोलते हैं कि एक एनिमल अच्छे से रिलेशनशिप को निभाता है। फोर्थ स्टैंजा में पोएट ह्यूमंस को एनिमल से कंपेयर करता है और इस कंपैरिजन के वक्त वो अपने आप से भी क्वेश्चन करता है। वो ये सोचते हैं कि उसके अंदर की सारी अच्छाइयाँ कहाँ चली गई हैं। वो सोचते हैं कि animals कितने गुणी होते हैं। वो ये सोचते हैं कि पहले के ज़माने में जो चीज़ें एक इंसान के पास होती थी अब वो एक जानवर के पास है।
उन्हें ऐसा लगता है कि शायद उन्होंने अपनी लापरवाही से उनके सारे अच्छे गुण खो दिए हैं। पोएट को ऐसा फील होता है कि ह्यूमन से कहीं ज़्यादा animals बेटर हैं और हम ह्यूमंस बहुत ग्रीडी हैं और एक दूसरे से जेलस भी। वो ये भी बोलते हैं कि animals बहुत ज़्यादा सेल्फ कंटेंट है। लास्ट में पोएट ये कहते हैं कि हम ह्यूमंस रिच पीपल के अंडर वर्क करते हैं। उनका ये कहना है कि हम बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हैं, वहीं animals बहुत हॉनेस्ट हैं, उनको जो मिलता है वहाँ उतने में, वो उतने में ही खुश हो जाते हैं।
अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पोएम की ओर।
आज के पोएम का टाइटल है the tale of Custard the dragon. इस पोएम के पोएट का नाम है फ्रेडरिक ऑग्डन नैश। ये ये पोएट अपने न्यूमरस पोएट्री के लिए जाने जाते हैं और साथ ही साथ ये भी अमेरिका से ही बिलोंग करते हैं। मैं आपको बता दूं, ये पोएम बेसिकली एक बल्लाड है। इस पोएम में बेसिकली फोर्टीन स्टैंजाज है। हम सबको एक एक करके समझेंगे। फर्स्ट स्टैंजा में पोएट ये कहते हैं कि सबसे पहले इस पोएम में एक लड़की है जिसका नाम है बेलिंडा। वो एक छोटी बच्ची है जो एक वाइट हाउस में रहती है और उसके साथ उसके कुछ पेट्स भी वहीं रहते हैं। उसके पास एक small black kitten, grey mouse और एक येलो डॉग है। उसके पास एक रियल ड्रैगन भी है, साथ ही साथ एक रेड कलर वैगन भी उसके पास है। स्टैंजा में पोएट ने बेसिकली ये बताने की कोशिश की है कि ये स्टोरी में कौन कौन से कैरेक्टर्स हैं। नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट सबका नाम बताते हैं। वो बोलते हैं ब्लैक किटन का नाम इंक, उसके पास जो ग्रे माउस है उसका नाम है ब्लिंक, येलो डॉग का नाम है मस्टर्ड और उसके पास जो ड्रैगन था उसका नाम था कस्टर्ड। उसको सब डरपोक बुलाते थे। थर्ड स्टैंजा में पोएट उन सब का डिस्क्रिप्शन देते हुए बताते हैं बताते हैं कि ड्रैगन के पास यानी कस्टर्ड के पास बिग शार्प टीथ, उसके बॉडी के ऊपर स्पाइक्स भी है और उसके लोअर में स्केल्स प्रेजेंट है जिससे वो अपने बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। उसके माउथ को इस पोएम में फायर प्लेस से और उसके नोज को चिमनी से कंपेयर किया जा रहा है क्योंकि और उसके पैरों को शार्प नाइफ से, क्योंकि उसके माउथ से वो फायर निकालता है और अपने नोज से वो स्मोक पास करता है। उसके पैर में बहुत शार्प टोस हैं। तो अब नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट सब कैरेक्टर्स के इनर स्ट्रेंथ और ब्रेवरी को इंट्रोड्यूस करते हैं। वो बोलते हैं कि बेलिंडा एक फुल ऑफ बेयर्स जितनी ब्रेव है और इंक और ब्लिंक अपने आप को इतना ब्रेव समझते हैं कि उनको लगता है कि वो एक लायन का शिकार कर सकते हैं। ये बताते हैं कि बेलिंडा का डॉग इतना ब्रेव है कि उसको जब गुस्सा आएगा तो वो एक एंग्री टाइगर के जैसे बन जाएगा। बट जब बात उस छोटे से ड्रैगन पर आती है तो पोएट ये कहते हैं कि वो बहुत ज़्यादा डरपोक है, उसे हर चीज़ से अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए सेफ केज की ज़रूरत पड़ती है। नेक्स्ट स्टैंजा में बेलिंडा उस बेचारे छोटे से ड्रैगन को टीज करती है और सब लोग खूब हंसते हैं, वे सब उसका मजाक भी बनाते हैं। अब नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट बताते हैं कि बेलिंडा इतना ज़ोर से हंस रही थी कि उसकी साउंड वहाँ पूरे घर में एको करती है और तो और जो माउस था वो अपने ओरिजिनल साउंड में हंस रहा था। अब जब अब जब भी कस्टर्ड अपने सेफ केज के लिए डिमांड करता था तो सब लोग ज़ोर से हंसना चालू कर देते थे और उसको टीज करते थे। नेक्स्ट स्टैंजा में जब वो लोग मस्ती कर रहे थे तब उन्होंने एक अनवांटेड साउंड सुनी। उन्होंने देखा कि एक पायरेट वॉल क्लाइंब करके विंडो से अंदर आ रहा है। उस पायरेट को देखकर डॉग ने भौंकना चालू कर दिया। बिल्ली म्याऊं कर रही थी, बेलिंडा चिल्ला रही थी, वहाँ सब डर गए थे। एट्थ स्टैंजा में पोएट ने पायरेट को डिस्क्राइब किया है। वो बोलते हैं कि पायरेट के दोनों हाथ में पिस्टल थी। उसने अपने दांत से चाकू को दबा रखा था। उसकी एक आंख पर पट्टी बंधी हुई थी और उसका एक पैर लकड़ी का था। उन लोगों को समझ आ गया कि इस पायरेट के इरादे अच्छे नहीं हैं। नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट बोलते हैं, सब लोग कहीं ना कहीं छुप जाते हैं। नेक्स्ट स्टैंजा में जब सब लोग अपनी बहादुरी का शो ऑफ कर चुके थे तो अब ड्रैगन को लगा कि ये उसकी बहादुरी दिखाने का सही समय है। वो उसी वक्त उस पायरेट के ऊपर जंप कर गया। उसने अपनी पूंछ को ज़मीन पर भी हिट किया ताकि एक हार्ड साउंड प्रोड्यूस हो सके और उसने अपनी पूरी ताकत से उस पायरेट पर धावा बोल दिया। अब जब पायरेट अपने आप को वीक फील कर रहा था तब उसने तब उसने अपनी पॉकेट से अल्कोहल वाली एनर्जी ड्रिंक निकाली और पी लिया। अब उसने एक पिस्टल में दो गोली डालकर उस ड्रैगन पे फायर किया, बट वो मिस हो गई। वो और कुछ करता इससे पहले उस ड्रैगन ने उस पायरेट को अपना खाना बनाकर खा लिया। नेक्स्ट स्टैंजा में सब लोग ड्रैगन को थैंक यू बोलते हैं। बेलिंडा उसे अपने गले से लगाती है, मस्टर्ड उसको चाटने लगता है और सब लोग बहुत खुश हो रहे थे क्योंकि उस ड्रैगन ने उन्हें बचाया था। वो अपने ग्रेटिट्यूड ड्रैगन की ओर शो करते हैं। नेक्स्ट स्टैंजा में सबको अपने ऊपर पछतावा हो रहा था। उनको लग रहा था जिस ड्रैगन ने उनकी जान बचाई उसी ड्रैगन का वो लोग मजाक बनाते थे। उस वक्त वापस से सब लोग उचक कर बोलते हैं, वो तो मैं ऐसे ही देखना चाहता था कि कस्टर्ड कुछ कर पाएगा या नहीं, नहीं तो हम तो इससे कुछ ज़्यादा ही ब्रेव हैं। अब कस्टर्ड भी बोलता है, हाँ यार मैं तो कुछ हूँ ही नहीं, तुम ही लोग सब कुछ हो। लास्ट स्टैंजा में पोएट ये बताते हैं कि कुछ दिनों बाद सब कुछ एज यूजुअल हो गया। सब लोग अपने आप को ज़्यादा और उस ड्रैगन को डरपोक समझने लगे। ड्रैगन भी डरपोक बन गया और फिर से अपने लिए सेफ केज खोजने में लग गया।
तो दोस्तों इस पोएम का एक्सप्लेनेशन ख़त्म होता है इधर ही। अभी हमने सारे चैप्टर्स को वन शॉट समझ लिए एंड आई होप कि आपको सारे चैप्टर्स का एक्सप्लेनेशन समझ आ गया होगा। तो मैं मिलूंगा आप लोग से जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching, like share subscribe and good bye.